Sarhad Ke Us Paar में खुशामदीद, स्वागत। दोस्तों, बात साल उन्नीस सौ निन्यानवे की है जब भारत के वजीर आजम अटल बिहारी वाजपेयी साहब दोनों मुल्कों के ताल्लुकात को सुधारने के लिए सदाए सरहद बस पर बैठकर भारत से पाकिस्तान गए। लाहौर में मीनार पाकिस्तान जाकर उन्होंने वहां की विजिटर्स बुक में कुछ ये कहा कि a stable, secure and prosperous Pakistan is in India's interest. Let no one in Pakistan be in doubt. India sincerely wishes Pakistan well. ये वाजपेयी साहब के अल्फाज थे जो उन्होंने मीनार पाकिस्तान जाकर वहां की विजिटर्स बुक में लिखे। अब पाकिस्तान को स्टेबल और प्रॉस्परस बनाने के लिए पाकिस्तान का सबसे पहला और आखिरी नेशनल इंटरेस्ट अपनी आवाम का वेलफेयर होना चाहिए। आज के प्रोग्राम में हम ये जानेंगे कि पाकिस्तान सियासी, सिक्योरिटी, मुआशी एतबार से आज कहां पर खड़ा है, पाकिस्तानी आवाम को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, पाकिस्तानी सोसाइटी की थिंकिंग क्लास जो कि पढ़ी लिखी है, इस दुनिया में जो तेजी से तब्दीली आ रही है उसे बहुत अच्छी से समझती भी है, तो आज जानेंगे कि उनके नजदीक पाकिस्तान को स्टेबल और प्रॉस्परस बनाने के लिए मुल्क को अपनी पॉलिसी में क्या तब्दीली लानी होगी। आए एक एक करके मेहमानों का तारुफ कराते हैं। सबसे पहले जी हमें ज्वाइन किया है Syed Muzammil Shah साहब ने। आप एक सोशल एक्टिविस्ट हैं, बोल न्यूज पर आपका एक बड़ा जबरदस्त प्रोग्राम आता है, आपका प्रोग्राम में खैर मकदम है सैयद मुजम्मिल साहब।
बहुत शुक्रिया, thank you for having me.
दूसरे हमारे मेहमान हैं अब्बास मूसवी साहब, इनका ताल्लुक पाकिस्तान के गिलगित बाल्टिस्तान से है। आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से जुड़े हुए हैं, सियासत में एक्टिव हैं, आपका भी प्रोग्राम में खैर मकदम है। तीसरी हमारे मेहमान हैं Amara Iftikhar साहिबा, आप एक सोशल एक्टिविस्ट हैं, हमारे प्रोग्राम में पहले भी आ चुकी हैं, आपका भी प्रोग्राम में खैर मकदम है।
Thank you Arvind.
सबसे पहले मैं शुरू करना चाहूंगा सैयद मुजम्मिल साहब आपके साथ। वैसे तो पाकिस्तान पिछले पिछहत्तर साल से ही क्राइसिस में रहा है, लेकिन मौजूदा पॉलिटिकल, सिक्योरिटी और इकोनॉमिक क्राइसिस पाकिस्तान के लिए जो है कितना ज्यादा जो है सीरियस है और आप इसे कैसे देखते हैं? How worried are you?
देखिए, मल्टीपल चीज़ें हो रही हैं। सबसे बड़ा मसला मैं समझता हूँ, अगर हम इसको कैटेगराइज करने की कोशिश करें, it starts with the economy, जो सबसे ऊपर बैठा हुआ है, क्योंकि आपको पता है कि ये वो दुनिया नहीं है जहाँ आपका बॉर्डर महफूज हो तो उसके बावजूद अगर आपकी इकॉनमी ख़राब भी हो तो आपका मुल्क सर्वाइव कर जाएगा। अब इकोनॉमिक सॉवरेनिटी की बात होती है दुनिया भर में, और पाकिस्तान के अनफॉर्चुनेटली जो मुआशी मसाइल हैं उसके जो सॉल्यूशंस हैं वो पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल क्लास है उनके पास नहीं है। जो M D I M F हैं वो डायरेक्टली पाकिस्तान की इकोनॉमी को सुपरवाइज करती हैं। अगर बिजली का बिल पे कुछ महंगाई करनी है वो भी I am F decide करेगा, अगर गैस महंगी करनी है I am F फैसला करेगा उसका, टैक्सेशन किस सेक्टर पे होनी है उसका फैसला I am F करेगा, पेट्रोल कितना महंगा करना है वो भी I am F decide करेगा। तो एक लिहाज से Pakistan has lost his its economic sovereignty, अपने फैसले मुआशी अंदाज में खुद करने की जो सकत है वो ख़त्म हो चुकी है। सबसे बड़ा मसला यही है कि जो भी गवर्नमेंट आती है वो किसी भी प्रॉमिस को फुलफिल करने की पोजीशन में नहीं हो सकती, क्योंकि उनके हाथ में बजटिंग और इसके अलावा फाइनेंसेस हैं ही नहीं, क्योंकि वो डेट पे इतना रिलाई करने लगे हैं कि अब सारी पॉलिसी बाहर से आया करेगी और वो सिर्फ उसको अप्लाई करने के लिए यहाँ पे एज अ क्लर्क्स काम करेंगे और कुछ भी नहीं। तो एक तो सबसे बड़ा मसला ये रहा कि फिल वक्त भी I am F कहता है कि मैक्सिमम ग्रोथ भी अगर आपकी होगी तो वो टू परसेंट से ऊपर नहीं जाएगी, which is disastrous.
हम्म।
Twenty seventeen में फाइव पॉइंट एट या सिक्स के करीब ग्रोथ थी और अब वो इतना इतना नीचे आ गई है कि रिकवर नहीं हो रही। दूसरी चीज़ जो है वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है। आपको पता है कि तहरीक इंसाफ की जो गवर्नमेंट थी इमरान खान साहब के निकाले जाने के बाद वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के मज़ीद क्राइसिस बढ़ गया। उस टाइम भी मियाँ नवाज शरीफ या कुछ और लोगों ने कहा कि फ्रेश इलेक्शन होना चाहिए, नहीं हो सका। और अब नौ मई के वाक़यात के बाद तो और इंटेंसिफाई हो गई ये चीज़ के पकड़ धकड़ हो रही है, गिरफ्तारियाँ हो रही हैं। तो उससे क्या हुआ है कि इलेक्शन का माहौल तो बन नहीं पा रहा, लेकिन इलेक्शन करीब आ रहा है। अब लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रहे हैं Bilawal Bhutto साहब, लेवल प्लेइंग फील्ड बहुत सी पार्टीज मांग रही हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब कह रहे हैं सर्दी में इलेक्शन ना करवाइए, तहरीक इंसाफ कह रही है हमारी लीडरशिप जेल में पड़ी हुई है, इलेक्शन कैसे होगा। तो इस सारे एनवायरनमेंट में अभी तक किसी को ये कंफर्म ही नहीं है कि इलेक्शन कमीशन ने जो वादा किया है जनवरी के एंड पे इलेक्शन करवाने का, उसको पूरा भी कर सकते हैं या नहीं, because they are deliberately not specifying any dates. वो सिर्फ कह रहे हैं आखिरी हफ्ते में हो जाएगा। आपको पता है मार्केट्स बहुत सेंसिटिव होती हैं, अगर मार्केट्स को पता है कि यहाँ ये ही नहीं पता कि इलेक्शन कब होना है तो इन्वेस्टर क्या करने आएगा, वो भी उसी लिहाज से डिटीरियोरेशन जो है वो फेस करनी पड़ रही है। आखिरी बात करूंगा, तीसरा मसला जो सबसे बड़ा चल रहा है वो हमारा टेररिज्म का है, जो रिवाइवल हुआ। टी टी पी दोबारा से एम्पावर हो चुकी है, पाँच से छः हज़ार फाइटर उसका Afghan Taliban ने छोड़ा और जब से उनकी स्ट्रेंथ डबल हुई है तो आप तीन सौ फीसद इंक्रीज हुआ है, three hundred percent rise in terrorist activities पिछले डेढ़ साल के अंदर, जब से Afghan Taliban की गवर्नमेंट आई है। चित्राल के अंदर भी उन्होंने आने की कोशिश की, परसों चमन बॉर्डर पे फायरिंग की है। बारह रबी उल अव्वल जो कि एक होली डे है मुस्लिम कम्युनिटी के लिए, उस दिन इतना बड़ा अटैक हुआ जिसमें सैकड़ों लोग मरे। तो पाकिस्तान को मल्टीपल प्रॉब्लम्स इस वक्त जो है वो फेस करने पड़ रहे हैं, जिसमें इकोनॉमिक भी है, पॉलिटिकल भी है और सिक्योरिटी भी है।
जी, आप ही की बात को आगे बढ़ाते हुए मेरा यही सवाल Amara Iftikhar साहिबा आपसे है, आप पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल को कैसे देखती हैं?
जैसे कि बताया है मुज़म्मिल ने भी, हमारा सबसे जो बड़ा मसला है वो तो इकॉनमी है। और आप जानते हैं कि पाकिस्तान जो बेस करता है वो मिक्स इकॉनमी सिस्टम है, उसका फ्री इकॉनमी भी है और साथ गवर्नमेंट के साथ भी। आपको एक तो ये मिक्सचर है इस चीज़ को, या तो आपको एक फ्री इकॉनमी सिस्टम लाना पड़ेगा या फिर आपको उसमें रिफॉर्म्स करनी पड़ेंगी। और ये रिफॉर्म्स में कोई लैंड रिफॉर्म या कोई इस तरह की कोई बड़ी रिफॉर्म्स या वो सोशलिस्ट रिफॉर्म्स के बारे में बात नहीं कर रही, मेन जो की जा सकती हैं उन रिफॉर्म्स की बात की जा रही है। और उसके बाद जैसे कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, मैं तो इस चीज़ को अगर ज़्यादा लिंक करती हूँ तो मैं मानती हूँ कि पाकिस्तान की जो मौजूदा हालात हैं उसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन जो है हमारी पाक कंपनी की तरफ से है कि पाक कंपनी चाहती क्या है ये हमें समझ नहीं आ रही, या क्या वो पीछे बैठकर खेलना चाहते हैं बैक फुट पे, या फिर वो फ्रंट पे आकर खेलना चाहते हैं, क्या वो इलेक्शन करवाना चाहते हैं, क्या वो किसी पार्टी को जगह देना चाहते हैं, या वो खुद आपके आना चाहते हैं। और अगर वो खुद आना चाहते हैं तो उनकी क्या क्या मजबूरियां हैं कि वो खुद क्यों नहीं आ पा रहे, और अगर वो आ सकते हैं तो फिर वो उसके बावजूद उनको इस चीज़ में किस चीज़ का फ़ायदा है कि वो किसी पर, अगर वो खुद आ सकते हैं और वो उनको तो उनका वो क्या चीज़ है जो रोक रही है। पॉलिटिकल पार्टी कोई भी, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को जब आप ना वक्त देंगे ना उनको उनका टेन्योर पूरा करने देंगे, और एक के बाद जब एक का टाइम आएगा और दूसरा जो है वो गिद्ध की तरह बैठे होंगे तीन पार्टियां के, अब हमारा टाइम आने वाला है आने वाला है, जैसे ही उधर से थोड़ा बहुत उनको वो पैम्परिंग करना बंद करेंगे तो बाकी जो तीन पार्टीज बैठी हैं वो लग जाएंगी पीछे कि हम बूट पॉलिश करें, और वो जो है वो ज़ेर अताब आ जाएगी। उससे पहले दो हज़ार सत्रह में जैसे बात कर रहे थे, ग्रोथ जो थी वो ऑलमोस्ट सिक्स पॉइंट पे थी, लेकिन क्या फ़र्क पड़ता है, पाक कंपनी ने उस वक्त धक्के देकर निकाल दिया और उसके बाद जब इमरान खान आया जो भी डिजास्टर था जो भी था, लेकिन आपने एक चूज़ किया था, एक आपको लग रहा था आप हमारे खैर ख्वाह हैं, आप मैं अपने स्टेट की बात कर रही हूँ, और आपको लगा कि बाकी दो पार्टी जो है करप्शन से भरी हुई हैं और आपको लगा कि ये पार्टी जो है वो पाकिस्तान के सर्वाइवल के लिए बेहतर है, तो आप कम से कम उन्हीं को मौका दे देते। तो मेरे ख्याल में तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो वो स्टेट की पॉलिसीज़ हैं कि वो कंफ्यूज हैं कि वो करना क्या चाहते हैं, क्या वो वाकई किसी पार्टी पर एतमाद करना चाहते हैं, क्या वो दोबारा कोई नई पार्टी बनाना चाहते हैं, या वो खुद आना चाहते हैं। They are very much confused. उसके बाद जैसे मुज़म्मिल ने बात की, एग्जैक्टली वही बात, जो टेररिस्ट है, टेररिज्म है और टेररिस्ट हैं, इनको भी मैं अगेन लिंक करूंगी स्टेट पॉलिसीज़ के साथ। अब पॉलिसीज़ जो उनकी हैं वो अगेन मैं ये कहूँगी कि कंफ्यूज हैं। दो हज़ार सात का तो आपको याद होगा कि जिस तरह से हम लोगों ने दहशतगर्दी फेस की और वो क्यों की, वो थोड़ा सा उसका बैकग्राउंड यही है कि जब आपने कह दिया कि तालिबान तो जी तालिबान है, इन्होंने आपका क्या बिगाड़ा है, आपका तो जो भी बिगाड़ा है अलकायदा ने बिगाड़ा है, तो आप अलकायदा को मारे ना, तालिबान को हमें महफूज रखने दें, ये हमारे एसेट हैं। तो उसके बाद जो फिर अलकायदा ने किया वो आपको शायद आपकी मेमोरी में हो या हमारे सुनने वालों की मेमोरी में हो, जो कुछ हमने बर्दाश्त किया।
अच्छा जी, वही अलकायदा ने जब टी टी पी आगे बुनियाद रख दी और बना दी, अब जब आपने भंगड़े डाले और आपके चीफ मिनिस्टर भी और पूरा आपकी पूरी आवाम, कोई एक बात, तो वो खुशी से वो शादियाने बजा रहे थे कि मुसलमान मुसलमानों ने फतह कर लिया, काबुल को फतह कर लिया, अफगान ने, तालिबान ने। तो अब हम लोग दहशतगर्दी, और ये क्यों नैरेटिव बनता है, ये हमारी स्टेट नैरेटिव बनाती है। वहां पर जा, जाकर जब चाय पी जाती है, जब वहां का सारा क्रेडिट लिया जाता है, और ये सारा जब आप पौधे लगाते हैं, जब आप ये फल देने लगते हैं, फूल देने लगते हैं, तो ये वो वक्त है जब अब हम पाकिस्तान जो है अपने स्टेट के लगाए हुए पौधे और फल और फूलदार जो दरख्त हैं उनके वो काट रहा है, वो फल और फूल जो है वो हमें नजर आ रहे हैं। तो इन सबको again I would like to link के जो टेररिस्ट हैं या फिर जो अब नई लहर आई है टी टी पी की भी, मैं अगेन वो देखें दोबारा दो हज़ार सात को और आपको मिलाकर देखें तो ये वही है। तो मेन मैं भी यही कहूँगी कि ये तीन प्रॉब्लम है। और जो चौथी प्रॉब्लम मैं समझती हूँ कि किसी एक पॉलिटिकल पार्टीज का जो है वो एक वक्त में जब एक पार्टी ज़ेर अताब होती है तो थोड़ा बहुत अगर अखलाकी तौर पे थोड़ी बहुत बेहतरी दिखा देना कि दूसरी पार्टीज जो उनका मौका ना लें, एक दफा ये वो एक वो चेन तो, तोड़ देना, जैसे वो कोरोना टाइम में कहते थे कि एक चेन तोड़नी है, एक दफा ये चेन तोड़ दें कि जब इमरान खान को की कर रहे थे तो दूसरी पार्टीज जो है वो दोनों पार्टीज जो मेन पार्टीज पीछे होकर बैठ जाती कहती कि हमने नहीं लेना इसमें पार्ट और आप खुद आ जाएं अगर आपको ये पसंद नहीं है और आकर आप रूल करें, हम पीछे बैठे क्योंकि हम अवाम के खैर ख्वाह हैं। तो मेरे ख्याल में ये चेन एक दफा तोड़नी बहुत जरूरी है। चलें अब अब देखते हैं मे बी कि ये जब मैं देखती हूँ कि पॉलिटिशियंस की भी खुदगर्जियां और जो पार्टीज की भी हैं, ये भी ये चेन टूटने नहीं दे रहे हैं। That's what I think.
Ji, Abbas Mosvi साहब की तरफ चलते हैं। आप मुल्क की सियासी सूरत हाल को किस तरह से देखते हैं? सैयद मुजम्मिल ने कहा कि जी किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के पास कोई एजेंडा नहीं है मुल्क की मईशत को लेके। आप क्या कहेंगे इस पॉइंट पे थोड़ा सा स्ट्रेस करें और आपकी जनरल ऑब्जर्वेशन जो है उस पर भी बात करें।
Thank you very much Arvind साहब। देखें, मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान का जो मसला है, सारे मसाइल की जो बुनियाद है वो सियासी अदम इस्तेहकाम है। पाकिस्तान के जो स्ट्रक्चर है इसके अंदर आप ये समझें कि जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं उन्हें पनपने नहीं दिया जाता, या जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं जिन्होंने मसाइल हल करने हैं, जिन्होंने पॉलिसी देनी है, जिन्होंने मुल्क को चलाना है, अगर आप उनको चलने ही नहीं देंगे, आप उनको इताब का शिकार रखेंगे, उनको ऊपर केसेस बनाएंगे, उनको सियासत करने नहीं देंगे, उनको मसाइल हल करने की तरफ जाने नहीं देंगे, उनको आप हमेशा से इतना दीवार के साथ लगा के रखेंगे कि उन्हें अपनी जान की पड़ी होगी, हर कोई बंदा अपने आप की अपनी इज्जत बचाने और अपनी जान बचाने के पीछे पड़ा रहेगा, तो मुल्क का कौन सोचेगा? चाहे वो माशी अदम इस्तेहकाम है, चाहे टेररिज्म है, चाहे अनगिनत मसाइल हैं पाकिस्तान में, और उनके हल के लिए जो वसाइल आपके पास होने चाहिए वो न होने के बराबर है। अगर हम ये देखें कि वन जो पॉलिसाज पॉलिसी साज लोग हैं, जो पॉलिसी मेकर्स हैं, उनके पास भी कोई बड़े ऑप्शंस पाकिस्तान में नज़र नहीं आते।
और उसकी बुनियादी वजह यह है कि पाकिस्तान के स्ट्रक्चर के अंदर इस तरह का एनवायरनमेंट या इस तरह की हालात पैदा किए गए हैं कि जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं या सिविल सुप्रीमेसी का जो एक हम डेमोक्रेटिक लोग बात करते हैं, सियासी लोग बात करते हैं, उसका एक ख्वाब है। तो मेरा ये ख्याल है जब तक पाकिस्तान के अंदर सियासी इस्तेहकाम नहीं आता, या वो चाहे किसी भी तरीके से आता है, चाहे सियासी तमाम लोग बैठ के इस बात पे बात करते हैं, आज हमें नज़र आ रहा है पॉलिटिकल पार्टीज में ये रियलाइजेशन आ रही है कि हमें इस पे काम करना चाहिए, हमें साथ बैठना चाहिए, हमें चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के ऊपर काम करना चाहिए, ताकि हम ये समझ जाएं कि पॉलिटिकल लोगों के या जो रियासत को चलाने वाले लोग हैं, जिसे हम पॉलिटिकल लोग कहते हैं, सियासतदान कहते हैं, जो बेसिकली हुकूमत के ज़िम्मेदार होते हैं, उनको ये एहसास हो कि वो अपनी पॉलिसी फॉर्मुलेशन के अंदर आज़ाद हों। पाकिस्तान का मेरा ये ख्याल है कि मसला ये है कि यहाँ पे अदम इस्तेहकाम है। पार्टीज फार्मूले तब देंगी ना जब वो अपनी सर्वाइवल की जंग लड़ने से आगे बढ़ेंगी। यहाँ पे तो मसला ये है कि आपने एक पार्टी के पीछे पड़ना है, उसको इतना पीटना है, उसको इतना दीवार के साथ लगा देना है कि उसने अपनी सर्वाइवल की जंग लड़नी है। जब पार्टी अपने वजूद की जंग लड़ेगी तो मुल्क के मसाइल का हल कब निकालेगी? उस उसके ऊपर सोचने का आप मौका ही नहीं देते। तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो स्ट्रक्चर है, रियासत का स्ट्रक्चर के अंदर ज्यादा ऑप्शंस जो सियासतदान है उनके पास नहीं है। उनको इतना दीवार से लगा के रखा जाता है और हमेशा से डिक्टेट किया जाता है, हमेशा से ये समझाया जाता है आपने वही करना है जो हम कहेंगे। तो इन इस सूरत हाल में मेरा ख्याल है किसी भी पार्टी को इन मसाइल के हल के लिए किसी भी किस्म का कोई फार्मूला देना नामुमकिन लगता है। तो मेरा ये ख्याल है कि स्ट्रक्चर को रीडिज़ाइन करने की ज़रूरत है, इसके अंदर रिकंसिडर करने की ज़रूरत है। मेरा ज़ाती ये ख्याल है कि यहाँ पे जो मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स हैं उनको मुतमईन करने के लिए जो एक सोशल कंट्रैक्ट है इसको रिकंसिडर करने की ज़रूरत है। जो मसाइल हैं उन मसाइल का हल इसमें है, या दूसरे अल्फाज में ये कहें कि जो सिविलियन लोग हैं, जो जो जिनको जो काम करना चाहिए उनको काम करने देना चाहिए। जब तक ये सूरत हाल चेंज नहीं होगी, मेरा नहीं ख्याल कि कोई बड़ी तब्दीली इस मुल्क में आने वाली है।
जी, आपने सोशल कॉन्ट्रैक्ट में तब्दीली लाने की बात करी, इससे आपकी क्या मुराद है?
देखें, पाकिस्तान में मसला यह है कि एक फेडरेशन है, यहाँ पे बहुत सारी एथनिसिटीज रहती हैं। अब प्रॉब्लम पाकिस्तान का ये है कि एक एक हेजिमोन बन के सोसाइटी के अंदर एक सूबा जो है ना हमेशा से डोमिनेंट रहता है, बाकी लोगों को उसमें पार्टिसिपेट करने की इतनी जगह नहीं दी जाती या उतना इनको आगे बढ़ने का मौका नहीं मिलता। जो पेरिफेरल जो यूनिट्स हैं फेडरेशन की, वो हमेशा से एहसास कमतरी के शिकार रहते हैं और पॉलिसी फार्मूलेशन के अंदर उनको वो मौका नहीं मिलता। तो मेरा ये ख्याल है कि ये बेसिक रीज़न है जिसकी वजह से जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है वो भी नहीं आती। तो हमें मेरा ख्याल है सियासी इस्तेहकाम के लिए इन मसाइल को रिकंसिडर करने की ज़रूरत है, इनको सोचने की ज़रूरत है। ख़ास तौर पर जो रिलीजन को हमारे सोशल कंट्रैक्ट के अंदर इतना थोपा गया है, जिससे चीज़ें बड़ी जो है ना, मेरा ये ख्याल, मेरा ज़ाती ख्याल है, चीज़ें बड़ी आ, मेरा ख्याल है कि डिस्टर्ब हो रही हैं। इन मसाइल को समझ के रिकंसिडर करके जो आपकी नेशन बिल्डिंग प्रोसेस है या जो आपका नेशन बिल्डिंग सिंबल्स हैं, उनके ऊपर रिकंसिडर करने की ज़रूरत है ताकि हम एक नए कंसेंसस की तरफ जाएं, ताकि हमारे ये मसाइल कम हो।
जी, ये गुफ्तगू करते सारे ही हैं। अभी ये जो एक नई जमात जो है जिसके ऊपर बात हो रही है, शाहिद खकान अब्बासी साहब हैं उसमें और मिफ्ताह इस्माइल हैं और तीसरे वो साहब उनका मुझे अभी नाम याद नहीं आ रहा, सॉरी टू से,
मुस्तफ़ा खोखर साहब।
मुस्तफ़ा।
मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। तो ये पिछले कुछ महीनों से जो गुफ्तगू कर रहे हैं वो कुछ इन्हीं लाइंस के ऊपर है। तो अब अब देखना ये होगा कि जब बात आती है कि जो फंडामेंटल जो जो कि प्रिंसिपल्स हैं पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन जिसके ऊपर बेस्ड है, तो वहां पर आके फिर सबके पांव पीछे हट जाते हैं। एनीवेज, आपकी बात पर हम आगे गुफ्तगू करेंगे। सैयद मुज़म्मिल साहब की तरफ चलते हैं। आपके नज़दीक पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है उसके साथ फंडामेंटल इश्यूज क्या हैं जिनकी वजह से आप समझते हैं ये क्राइसिस जो है बार बार आपको I am F के पास जाना पड़ता है और मुल्क जो है अपने पैरों पर खड़ा हो नहीं पा रहा?
देखें, सबसे पहली बात यह है कि नाइनटीन फिफ्टीज़ से लेके अब तक हमारी जो इकोनॉमिक अप्रोच है ना, वो सिर्फ एड ड्रिवन इकोनॉमी की है कि बाहर से पैसे आएंगे और हमारा मुल्क चल पड़ेगा।
हम्म
इवन लेट फिफ्टीज़ के अंदर अमेरिकन ने भी कहा कि यार आठ साल हो चुके हैं आप पैसे ले रहे हैं, आपने कुछ बनाया भी है अपना, या इस तरह ही चलना है आपने बाद में। So they were also realizing कि ये तो सिर्फ असिस्टेंस मांग के जो है वो गुजारा कर रहे हैं और इंडिजिनस इंडस्ट्री बन नहीं रही। आपको मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप नाइनटीन सेवेंटी टू की ना भुट्टो साहब की स्पीच सुने, यूट्यूब पे पड़ी हुई है, उसमें वो वही गुफ्तगू कर रहे हैं जो आज Shehbaz Sharif कर रहे थे पाँच महीने पहले तक, कि हमारे यहाँ पे कोई प्रोडक्ट बनती नहीं है, हमारे यहाँ पे इंडिजिनस इंडस्ट्री नहीं लगती, हमें हर चीज़ बाहर से मंगवानी पड़ती है। अभी तक पाकिस्तान के वही मसाइल हैं। अभी तक इवन इमरान खान साहब जो कि इस वक्त सबसे पॉपुलर हैं, जिनको जिनकी पार्टी को सप्रेस किया गया, उन्होंने भी ये कहा कि पाकिस्तानी डॉक्टर्स जो अमेरिका में रहते हैं उनके पास दो सौ बिलियन डॉलर है, मैं उनकी जेबों से निकाल के यहाँ ले आऊँगा, उससे मुल्क चल पड़ेगा। ये उनका इकोनॉमिक मॉडल है जो कि सबसे बड़े लीडर हैं इस टाइम पे। इसके अलावा बाकी इकोनॉमिक ऑप्शंस क्या हैं, वो भी यही हैं। अनवार काकड़ साहब जो कि अभी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं, वो भी यही बताते हैं कि पंद्रह अरब डॉलर सऊदी अरेबिया से आ जाएगा, पाँच अरब डॉलर चीन से आ जाएगा। जब उनसे पूछें कि अपना जी डी पी कैसे खड़ा होगा, वो नहीं पता किसी को। उसकी वजह यह है कि फिर वही बात कि इम्पोर्ट ड्रिवन इकोनॉमी बनाई पहले तो आपने, और दूसरी चीज़ गैरिजन स्टेट। पहले दिन से जब भारत की बात कर लूँ या दीगर ममालिक की बात कर लूँ, वो अगर अमेरिका से बात करते हैं, वेस्टर्न पावर से बात करते हैं, इवन नेहरू साहब जब गए थे उन्होंने एड का मुतालबा वैसे वर्बली तो नहीं किया था, लेकिन अमेरिका ने किसी पॉइंट पे असिस्ट भी किया था इंडिया को। तो वो यूनिवर्सिटीज़ की बात करते थे, वो इदारे खड़े करने की बात करते थे, और हम क्या मांगते थे? सबमरीन्स या एम्यूनेशन। और हमने सीटो सेंटो साइन करके गैरिजन स्टेट बनाई। उस गैरिजन स्टेट की वजह से ये हुआ कि आज तक जो सिक्योरिटाइजेशन का लेंस है ना स्टेट का, उसके थ्रू फैसले होते हैं, वेलफेयर के फैसले नहीं होते। कैरी लूगर बिल का आपको याद होगा, बहुत बड़ी एड थी, नहीं आने दी गई पाकिस्तान में। क्या वजह थी? क्योंकि वो सिविल सेक्टर में जानी थी। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान में एलीट कैप्चर का बहुत बड़ा मसला है। अठारह बिलियन डॉलर्स की इंडस्ट्री है पाकिस्तान में एलीट कैप्चर सिर्फ। और I am F भी ये बात करता है कि हम रिपीटेडली पाकिस्तान के लोगों को कहते हैं कि आप एलीट को टैक्स करें, आप इंडस्ट्रीज को टैक्स करें, लेकिन वो जवाब में ये कहते हैं कि नहीं, हम मिडिल क्लास को मजीद टैक्स करेंगे। अभी रिसेंटली रिपोर्ट शहबाज राना जर्नलिस्ट है, उन्होंने दी है कि दो सौ परसेंट ज़्यादा टैक्स दे रही है पाकिस्तान की salaried class in comparison to ये शुगर माफिया वाले और इम्पोर्टर्स।
जी
तो जो तनख्वाह ले रहा है वो दो सौ परसेंट टैक्स दे रहा है ज़्यादा उससे जिसके कारखाने हैं बड़े बड़े, जिसकी जागीरें हैं, जिसके बड़े बड़े रकबे हैं। तो एक छोटा सा तबका है जिसमें जो है वो ब्यूरोक्रेसी भी इन्वॉल्व है, इसके अलावा बड़े बड़े फ्यूडल्स भी इन्वॉल्व हैं, इसके अलावा पाकिस्तान के बड़े बड़े एस्टेब्लिशमेंट के नाम भी हैं। ये नेक्सस है जो कि मिल के पाकिस्तान की इकॉनमी के फैसले करता है और कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। अगर मैंने शुगर माफिया को ख़त्म करना है और मेरी अपनी शुगर इंडस्ट्री है, तो क्या मैं वैसा करूँगा? नहीं कर सकता। दूसरी आपने अभी मिसाल दी जो नई पार्टी बनाने की बात हो रही है जिसमें मिफ्ताह साहब हैं, शाहिद खाकान साहब हैं, ये तीनों भी वही हैं जो कि उसी क्लास को रिप्रेजेंट करते हैं जो एक्सप्लॉयटर्स हैं। इनकी मल्टी बिलियन डॉलर्स की इंडस्ट्रीज हैं। ये पाकिस्तान के मसाइल का कोई हल नहीं दे सकते। उसकी वजह कि इन्होंने आम आदमी की कभी ज़िंदगी गुजारी नहीं, इन्होंने कभी सड़क पे जाके जो है वो बस में सफ़र नहीं किया, ना रिक्शे में बैठे हैं कभी, ना इनको पता है कि आम पाकिस्तानी लाइफ होती क्या है। तो मसला ये है कि एक तो पहले रोज़ से सिक्योरिटाइजेशन, दूसरा इकोनॉमिक इशू जो है वो इम्पोर्ट ड्रिवन इकोनॉमी, और तीसरा जो है वो एड ड्रिवन इकोनॉमी। इन चीज़ों की वजह से एलीट कैप्चर क्रिएट होता है और वेलफेयर के फैसले होते ही नहीं हैं। सोशल कॉन्ट्रैक्ट की जहाँ तक आपने बात की, तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट ये डिटरमिन करता है कि रियासत की फॉर्मेशन का ऑब्जेक्टिव क्या है, इसने किस तरफ जाना है, किस आइडियोलॉजी को परसू करना है। हमारा सोशल कॉन्ट्रैक्ट क्या था कि सिर्फ हमें एक अलहदा मुल्क ले दें कम्युनिटी से और कुछ नहीं चाहिए हमें। तो आप इसको कंपेयर कर लें जो है वो फ्रेंच सोशल कॉन्ट्रैक्ट से, या फिर ग्लोरियस रेवोल्यूशन जो इंग्लैंड में आई उसके सोशल कॉन्ट्रैक्ट से, या अमेरिकन रेवोल्यूशन से कंपेयर कर लें। हमारे यहाँ तो कोई बिल ऑफ राइट्स है ही नहीं, क्योंकि राइट्स तो सबसे एंड पे आते हैं, पहले राइट्स ऑफ the state की बात होती है सिर्फ, और किसी की नहीं होती। तो इस पॉइंट के ऊपर भी अभी आप देख लीजिए एक बड़ा क्राइसिस एक और रेफ्यूजीज का क्रिएट होने लगा है। सत्रह लाख अफगान मुहाजिरीन को हमने बीस दिन का टाइम दे दिया कि आप यहाँ से चले जाएं।
जबकि एटीज़ से अफगानिस्तान में इंस्टेबिलिटी किसने क्रिएट की है? पाकिस्तान के लीडर्स ने बहुत से की है। उसकी वजह यह है कि वहाँ पे खल्क और परचम की तारीख में क्या रोल रहा, सौर रेवोल्यूशन के बाद क्या रोल रहा, इसके अलावा अफगान वॉर ख़त्म होने के बाद फॉल ऑफ काबुल जिस तरह अभी बात हो रही थी किसने करवाया। जब Afghan Taliban की वहाँ गवर्नमेंट आई, इमरान खान ने कहा गुलामी की जंजीरें टूट गई हैं, वो वहाँ ख़वातीन को स्कूल नहीं जाने दे रहे, आप सेलिब्रेट कर रहे हैं उनको। ख्वाजा आसिफ जो छः महीने पहले तक पाकिस्तान का डिफेंस मिनिस्टर है, वो उनको फ्रीडम फाइटर्स कह रहा है और वो कह रहा है कि they are brothers, ये ब्रदरहुड है हमारा असल में। और अब वही ब्रदर्स जो हैं वो उन ब्रदर्स को शेल्टर कर रहे हैं जो आपको मार रहे हैं और आपके सिक्योरिटी फोर्सेस पे हमले कर रहे हैं। So utter lack of confusion because your your state has no objectives. वो सिर्फ और सिर्फ एक जो है वो पार्टिजन मेंटालिटी के साथ बनी और आज तक उसको रिपीट नहीं करने दिया, रिकंसीडर नहीं करने दिया। So we have to rise from the ashes. और ये ये जो एलीट कैप्चर है इसको तोड़ने के लिए हमें इनसे सोल्यूशन नहीं मांगना। एलीट के पास कोई सोल्यूशन नहीं है, वो अपना कारोबार प्रोटेक्ट करता है सिर्फ और चला जाता है। So that's what I will say कि इकोनॉमी के ये तीन चार मसाइल हैं टॉप।
ji जी बिल्कुल, आपने अफगान मुहाजिरीन की बात की, एपेक्स कमेटी के उनको वापस भेजने के फैसले पर हम गुफ्तगू करेंगे आगे। हिंदुस्तान के हवाले से भी आपने गुफ्तगू की, तो मैं याद मुझे आता है जी पी एल चार सौ अस्सी गंदम हमारे यहाँ पर आती थी, वो जो वो शायद कि जो जानवर भी नहीं खाते होंगे उन उन मुल्कों में जो कि हमारे लोगों को खानी पड़ती थी। इंडिया और पाकिस्तान दोनों को ये एड में मिलती थी, मगर उसके बाद में ग्रीन ग्रीन रेवोल्यूशन आया इंडिया में और अ लॉट चेंज्ड, और सूरत हाल में बहुत बड़ी तब्दीली आई। पाकिस्तान की इकोनॉमी के साथ एक मसला ये भी है कि ये जितना पैदा करते हैं उससे कहीं ज़्यादा खर्च भी करते हैं, तो जब तक कि ये एक फंडामेंटल जो एक फ्लॉ है इसको ठीक नहीं किया जाता तब तक सूरत हाल में कोई तब्दीली आ नहीं सकती। दूसरा ये भी है कि जिस जो पाकिस्तान का तालीमी निज़ाम है वो जिस किस्म की आपकी जो लेबर फोर्स को तैयार करता है वो ठीक वैसी ही है कि वो गंदम होगी, कपास और ये सब पैदा तो कर देगी, उन तमाम प्रोडक्ट्स में वो वैल्यू ऐड कभी नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनके पास वो एजुकेशन, वो स्किल है ही नहीं। आप बांग्लादेश को ले लें, टेक्सटाइल वो आज इतना ज्यादा प्रोड्यूस कर रहा है, almost thirty two billion dollars के उनके एनुअल एक्सपोर्ट्स हैं, पैदा भी नहीं करते वो कॉटन, उसके बावजूद उनके टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स इतने ज्यादा हैं। एक वजह है कि वो बहुत ज्यादा वहां पे अपनी आवाम को वो स्किल दे रहे हैं कि आप गारमेंट इंडस्ट्री में किस तरह से कामयाब होना है, और गवर्नमेंट की तरफ से जो वहां की जो खवातीन हैं उनको एम्पावर किया गया है, जो कि पाकिस्तान में इस तरह की कोई स्कीम ही लेके गवर्नमेंट अगर आए तब भी मैं कहूं कि जी कोई हमें कोई आगे सूरत हाल में कोई तब्दीली आती हुई दिखाई दे। अमारा, आप बहुत सारी खवातीन से बात करती हैं, किस तरह की उनको मुश्किलात पेश आ रही है अपना घर चलाने में इन दिनों, थोड़ा सा हमें आइडिया दें कि इस इकोनॉमिक क्राइसिस का खवातीन जो कि एक ये कहें कि इस वक्त सबसे ज़्यादा मुश्किलात उनके लिए है, हर रोज़ टीवी चैनल्स पर देखते हैं कि कितना मुश्किल हो गया है उनके लिए अपने बच्चों को दो वक्त की खुराक देना, थोड़ा सा आप इसके ऊपर लाइट शेयर करें प्लीज।
जी ज़रूर। उससे पहले जो बात की गई, मुझे मैंने सुनी पैनलिस्ट से कि सियासी इस्तेहकाम नहीं आया, मैं उसका जवाब देना चाहूँगी थोड़ा सा।
जी।
सियासी इस्तेहकाम की तो हम अब उम्मीद भी नहीं रखते। अगर हम अपनी तारीख पे नज़र डालते हैं तो हमें नहीं लगता कि कभी भी सियासी इस्तेहकाम जो है वो मुमकिन है। लेकिन हम लोग एक उम्मीद तो रख सकते हैं कि चलें, जहाँ पर जो इनके पास बंदूक है उनके सामने तो हम नहीं बोल सकते, लेकिन जो लोग आप जैसे लोग हैं जो कहते हैं कि जी हम लोग सियासी लोग हैं, हम लोग अवामी लोग हैं, हम आप जैसे लोगों से तो गुजारिश कर सकते हैं कि खुदा के वास्ते मौके की ताक में मत रहा करें, ये चेन एक दफ़ा तोड़ दें और जब आपको मौका मिले तो आप एक दफ़ा एक दफ़ा रिफ्यूज़ करके उनको ज़रूर कहें कि नहीं जनाब आप खुद ही आ जाएं, क्योंकि हमें भी आपने दो साल बाद इसी तरह से ही डंडे के ज़ोर पे निकालना है। तो एक दफ़ा कोई सियासी जमात जो है वो ये रिफॉर्म करके देखे, अपने अंदर भी रिफॉर्म कर ले कि अपने बाप, बेटे, चाचे, मामे, ताए, कज़न्स, उनकी बजाय आम आदमी को थोड़ा आगे लाकर देखे। जो एक साइड का वर्जन के स्टेट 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 तो नाइनटीन फोर्टी सेवन से यही कर रही है, उनके हाथ में बंदूक है, लेकिन जो हमारे साथ जो सियासी लोग कर रहे हैं, मुझे मेरे ये भाई तो मेरे सामने बैठे हुए हैं, लेकिन बाकी जमातों के लिए भी कि ये हमारे लिए क्या कर रहे हैं, मुझे सिर्फ ये बता दें कि आप बहुत मजबूर हैं, आपको बहुत मजबूर किया जाता है, आपका इस्तेहकाम नहीं है, आपको जो जुल्म किया जाता है वो हम सबके सामने है। तो मैं सिर्फ एक गुजारिश करना चाहती हूँ कि ये सियासी लोग सियासत छोड़ क्यों नहीं देते? अगर आप इतने मजबूर हैं और आपके पास रास्ता नहीं दिया जाता, स्टेट आपको रास्ता नहीं देती आवाम की किसी भी फलाह का काम करने का, तो आप कम अज कम जगह छोड़ें और उन लोगों को आने दें ताकि कुछ हो सकता है कि कोई बाहिम्मत लोग और हों और वो हो सकता है कि वो तो कोई और रास्ता निकाले। सेकेंडली, अपनी वो जो खानदानी रियासत से बाहर अगर बिलावल है, मरियम है, नवाज शरीफ है, Shehbaz Sharif है, उसके अलावा भी आप आम आदमी को मौका दें, और अगर वो मौका नहीं दे रहे तो आप उनकी पार्टी छोड़ कर इंडिपेंडेंट हो जाएं, शायद आवाम को आप आप ही कुछ दे दें। हमें कायदे आज़म से लेकर हमें भुट्टो का भुट्टो को देख लें और उसके बाद अब इमरान खान को देख लें, ये नवाज शरीफ को देख, इलीट क्लास से लाकर वो लोग लाकर बिठाते हैं जो बात गुर्बत की करते हैं, जो बात आम लोगों की करते हैं। और पूरी आवाम ने छिहत्तर सालों में अपनी ज़लालत देख ली, उसके बावजूद अगर ये भरोसा करना चाहते हैं, they are more than welcome कि वो इस नई जमात के ऊपर भी भरोसा करें। ये जो तीन आ, माफिया से लिंक्ड ही लोग हैं, इनके ऊपर भरोसा करें। और अब इमरान खान के बाद आपको एक पर्सनैलिटी वर्शिप के लिए एक पर्सनैलिटी चाहिए तो ये आपके लिए है। अब आती हूँ आपके पॉइंट पे कि ख़वातीन का, तो ख़वातीन के लिए मैं एक छोटी सी, अगर आप में से किसी ने दो लेजेंड्स को नहीं सुना तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगी कि दो लेजेंड्स बैठे हैं और उन्होंने बात की, उनमें से एक क्लिप मैंने सुना, एक Orya Maqbool Jan है और दूसरा खलील रहमान कमर है। Uh, उन्होंने एक बड़ा अच्छा मॉडल पेश आ, वो सॉरी मॉडल पेश किया ख़वातीन के लिए। अगर उस पर वो अमल कर लें तो मैं कहूँगी कि मे बी कि अगर आप अगर सोल्यूशन इसको आप समझें।
खलील साहब फरमाते हैं, the legend कहते हैं कि औरत अगर मर्द कुछ भी ला रहा है और वो सब्र और शुक्र के साथ गुजार रही है तो खुदा की कसम, खुदा की कसम कोई करप्शन मर्द नहीं करेगा, कुछ गलत नहीं करेगा, किसी को नहीं देखेगा। सोल्यूशन उन्होंने दे दिया है, अब ये है सोल्यूशन। और हमारी अवाम नीचे लाखों की तादाद में कह रही है बेशक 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 यही सोल्यूशन है। तो आप मुझे बताएं, अब इसमें खवातीन कसूर तो अब सारा खवातीन का निकलता है कि देखिए जी, आप चाहे जिस तरह से भी घर चला रही हैं, आपको घर चलाना है। अगर आप एक वक्त पे खाना खा रही हैं तो आप खाएं, लेकिन शौहर को खाना आप दो से तीन वक्त ही दें, बच्चों को भी दें, और जो शौहर लेकर आ रहे हैं आप उस पर सब्र शुक्र करें। ये एक मॉडल है। और अगर इसको रियल रियलिस्टिकली देखा जाए तो आप मुझे ये बताएं कि निसाब तालीम के ज़रिए जो आप दिमागी बोने पैदा करते हैं, उनके लीडर्स जो हैं वो भुट्टो, इमरान खान और नवाज शरीफ, Shehbaz Sharif और बिलावल और जरदारी जैसे ही होते हैं और ऐसे ही होंगे, और आने वाली पार्टी भी उनकी हीरो होगी। तो आप सबसे पहले तो अपना सिलेबस बदलें और इनको इंसान बनाएं, जो ज़ॉम्बीज से इंसान बनाएं। अपने जो आपने इतने हज़ारों के तादाद तादाद में सऊदीया की फंडिंग पे मदरसे बनाए थे, वहाँ से निकलने वाले लाखों की तादाद में जो नौजवान हैं, जो अनस्किल्ड हैं और जो बिल्कुल फंडामेंटली इतना वो वो रेडिकल हैं, उनको इंसान बनाने की कोई तरबियत खाने बनाएं कि उनको भी इंसान बन, कोई स्किल सेंटर्स बनाएं, उनको स्किल्स दें। औरतें उनके साथ ही आती हैं। और आपकी सारी खवातीन जो हैं वो घर पे बैठ के, उनको अच्छी खवातीन को हुक्म है कि वो घर पे बैठे और जो मर्द लेकर आए वो खुशी से वो उसको कबूल करे। तो कोशिश करें कि खवातीन को पढ़ाएं और उनको बाहर निकालें, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट करें, उनको छोटे कर्जा जात दें और उनको स्किल्स।
कितना कितना मुश्किल है इस इकोनॉमिक क्राइसिस में घर चलाना?
जी, घर चलाना जनाब, बात तो वही है कि घर चलाना तो मुमकिन ही नहीं है ना कि आप घर इस तरह से चल रहे हैं कि लोग जो बच्चों का पेट तो भरना होता है, उधार पे चल रहे होते हैं। जिस तरह मुल्क पूरा चल रहा है इसी तरह घर भी चल रहे होते हैं कि आपकी जो भी सैलरी है वो आपकी बिजली के बिल में जा रही है और आपकी बाकी एक्सपेंडिचर्स में जा रहे हैं। फिर आप ख़वातीन अपने जो भी उनके पास ऐसे उनका जेवर बिकता है, उनके अगर घर के फ्रिज तक बेच रही है, मर्द अपना स्कूटर बेच रहा है, और ये नॉर्मली हो रहा है हमारे आसपास। तो इस तरह से घर चल रहा है और आम आदमी सफ़र कर रहा है, क्योंकि देखिए जी टैक्स भी अगर लगेगा तो आम आदमी पे ही लगेगा। I am F का जो सबसे पहले बताया मुजम्मिल ने, मैं वो भी नहीं मानती कि उन पर ज़रूर चलती, लेकिन छिहत्तर सालों से क्या हमें ये बाहर से ही गाइड किया जा रहा है कि हमारे अपने सियासतदान और हमारी स्टेट इतनी जालिम नहीं है कि ये सारे जुल्म जो हैं आम आदमी पे करते हैं। और कहीं ना कहीं मैं इसे कहूँगी कि जस्टिफाइड है, क्योंकि ये आम आदमी, ये आम औरत, ये सारा जुल्म सहने को, सारी जलालत सहने को बिल्कुल तैयार बैठे हैं। और जो इनको जूते मारते हैं, सियासतदान हो चाहे वो स्टेट हो, ये उन्हीं की पूजा करते हैं। और जो इनको जलील करने की गुफ्तगू करता है, ये उन्हीं को हीरो बनाते हैं। तो मैं तो नहीं समझती कि कोई भी, और घर चलाना मेरा नहीं ख्याल कि कभी भी इस मुल्क में औरत के लिए आसान रहा है जो माशरती तौर पर इंडिपेंडेंट नहीं और ना कभी होगा। और आज के दौर में ज़रा और क्राइसिस है।
जी, थोड़ी-सी बात करते हैं सिक्योरिटी के हवाले से। अब्बास साहब, आपका ताल्लुक गिलगित बाल्टिस्तान से है, थोड़ा-सा वहाँ के बारे में भी बताएँ और ये बताएँ कि हुकूमत का जो ये फ़ैसला है कि हम तमाम अफ़गान मुहाजिरीन को जो कि इल्लीगली हैं मुल्क में, उनको वापस अफ़गानिस्तान भेज देंगे। ए, क्या असर पड़ सकता है आपकी मौजूदा सिक्योरिटी सिचुएशन पर उसका?
देखें जी, ओवर the years जो अफगानिस्तान का वार चला आ रहा था मुजाहिदीन के दौर से अभी तक, ये जो डीप स्टेट की कहानी है, मुज़म्मिल साहब ने बात की इसके ऊपर, ये हमेशा से हमारा स्ट्रेटेजिक डेप्थ और डीप स्टेट वाली जो कहानी है ना, ये हमारे गले पड़ी है। आ, तालिबान ने जो किया, टी टी पी ने जो किया इस मुल्क के साथ, वो हमारे सामने है। और अफगानिस्तान के लिए जो कुर्बानी पाकिस्तान ने दी है, शायद किसी भी अफगानिस्तान के जो हमसाया मुल्क है उसने नहीं दिया। इनके उस वक्त से अभी तक जो तारकीन वतन है,
मसलन क्या कुर्बानी दी है, ये बताएँ?
देखें सबसे बड़ा मसला हम ये समझते हैं कि इनके महाजरीन का था। देखें दुनिया में कहीं जहाँ पे भी जाएंगे, इंटरनेशनल कवानीन के तहत भी जो रजिस्टर्ड महाजरीन है वो तो एक बात समझ आने वाली बात है। आज जो ऑपरेशन है वो एक अनरजिस्टर्ड अफगान महाजरीन के ऊपर है।
बिल्कुल।
पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा मसला है, अगर आप के पी के की तरफ जाते हैं, मेरा वहाँ पे आना जाना रहता है, वहाँ का मसला ये है कि बहुत सारे अफगानी जो वहाँ से आए हैं इधर, और उन्होंने चाहे वो किसी भी तरीके से, बाज़ लोगों ने अपना जाली बनाया है या लीगल तरीके से लिया है, आइडेंटिटी पाकिस्तान की हासिल की है, और पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है ख़ास तौर पर के पी के के अंदर, मैं ये समझता हूँ कि अफगानियों का एक बहुत बड़ा रोल है। और उसी इकोनॉमी में बैठ के, कारोबार में बैठ के जो अफगानियों ने वहाँ से जो भी डॉलर के ऊपर जो सारी डिबेट चल रही है हमारी मीडिया के ऊपर भी, और डॉलर के ऊपर जो कहानी चल रही है, अफगानिस्तान की कोई कोई जो फ़र्क है उनके इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट में तकरीबन कोई छः बिलियन डॉलर का फ़र्क है, क्योंकि उनके ऊपर सैंक्शंस हैं, उनके पास डॉलर तो आता नहीं है, जो ह्यूमैनिटेरियन एड के डॉलर आता है इसके अलावा तो डॉलर है ही नहीं। वो जो छः बिलियन डॉलर्स हैं, डॉलर है वो पाकिस्तान से चला जाता है ड्रेन होके, और वो सारा का सारा जो ड्रेन होता है वो यहाँ पे बैठे हुए वो महाजरीन बिजनेसमैन करते हैं जो के पी के से लेके कराची तक इस बॉर्डर के आस पास बैठे हैं, जो चाहे वो ब्लैक स्मगलिंग की बात करें या किसी तरीके से भी बात करें। एंड पे बात आती है वहीं स्ट्रक्चर के ऊपर। पाकिस्तान के अंदर ये सारा जो बॉर्डर है अफगानिस्तान का, स्ट्रक्चर के अंदर स्मगलिंग को किसी न किसी शक्ल में लीगलाइज किया गया है और ऐसे लोगों को वहां पर रखा गया है जो स्मगलिंग करते हैं और उनके ऊपर खास लोगों का हाथ होता है ताकि वो स्मगलिंग करते रहें और जिस दिन उनकी जरूरत पड़े वो उन लोगों के लिए अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करें। तो इन मसाइल का हल मैं ये समझता हूँ कि किसी न किसी एंगल पे आके वो लोग जो उनके ऊपर हाथ रखते थे, अगर वो ये समझ गए हैं कि हमें इस चीज़ को बंद कर देना चाहिए, तेल की हमें जो ईरान से स्मगल होकर तेल आता है, इस तेल को हमें स्मगलिंग को बंद करके हमें ईरान से अगर लीगली तेल लेना चाहिए, या अफगानिस्तान का जो बॉर्डर है जहाँ पर ट्रेड होती है, इस ट्रेड को हम इलीगल जो ट्रेड है, जो स्मगलिंग है, उसे बंद करें और लीगली हम ट्रेड करें, तो ये मेरा ख्याल है एक अच्छी बात है। और आपने देखा होगा रिसेंटली वहाँ पे मीडिया रिपोर्ट्स आती हैं जो अफगानिस्तान के बॉर्डर एरियाज हैं, चाहे वो तुर्खम है, चाहे वो आपका ये जो फाटा एक्स फाटा जो बेल्ट है, वहाँ पे जो लोग बॉर्डर एरिया में रहते हैं, जो कारोबारी हैं, वो कहते हैं हम पासपोर्ट को ही नहीं मानते हैं। तो ये ये वो मसाइल हैं जिनको एड्रेस करने की जरूरत है। अगर आज रियासत इस बात को समझती है, खास तौर पर रियासत में वो ताकतवर हल्के जो हमेशा से ऐसे लोगों के ऊपर हाथ रखते थे, जो इस अफगान बॉर्डर को एज ए ट्रेड लेते थे, अफगान बॉर्डर से प्रॉपर इनकम जनरेट करते थे और अपने उन प्रोजेक्ट्स को फीड करते थे जहां पे उन्हें पैसे की जरूरत पड़ती थी जो रियासत उन्हें दे नहीं सकती थी। इन मसाइल को हल करने के लिए अगर आज रियासत ये समझती है कि ऐसे लोगों को डिस्करेज किया जाए, इस तरह की जो मेल प्रैक्टिसेस थी उन्हें रोका जाए, तो मैं ये समझता हूँ ये एक अच्छी बात है। लेकिन उसका जो इम्पेक्ट पड़ेगा वो मेरा ख्याल है किसी न किसी लेवल पे पाकिस्तान की इकोनॉमी के ऊपर उल्टा भी पड़ सकता है। अगर डॉलर बीस तीस रुपए इस प्रिकॉशनरी मेजर्स की वजह से नीचे लाया जा सकता है, तो कल को अगर ये अफगानी जो यहाँ पे एक बहुत बड़ा सरमाया लेके बैठे हैं, अगर ये अपने यहाँ से चले जाते हैं या ये अपनी इकोनॉमी के अंदर अपना पार्टिसिपेशन नहीं करते हैं, तो पाकिस्तान की इकोनॉमी के भी एक असर पड़ सकता है, इम्पेक्ट आ सकता है। उसका लेवल कितना है वो, क्योंकि मैं माशी एक्सपर्ट नहीं हूँ तो उस पर बात मैं नहीं कर सकता, लेकिन उसका इम्पेक्ट को नजरअंदाज नहीं किया जाता।
जी, थोड़ा सा इसमें एक छोटा सा सवाल और ले लें। बहुत सारे लोगों के नज़दीक ये एक साजिश है उन अफगान उन उन अफगान बिजनेसमैन के लिए कि जिनका जिनका बिजनेस शायद हुकूमत हड़पना चाहती है, जिन्होंने बड़ी बड़ी मेहनत से एस्टैब्लिश किया है।
नहीं, देखें, बात यह है हुकूमत बिजनेस क्यों हड़पेगी, बात यह है, मसला यह है, अफगान महाजरीन आते हैं और ऐसे कच्ची आबादियों में रहते हैं और जो हमारा लोकल लेबर है उसके मुकाबले में वो अगर लोकल लेबर हजार रुपए लेता है, वो सौ रुपए का काम करते हैं, तो लोकल हमारे लेबर का भी तो मसला है, हमने इस चीज को भी तो देखना है।
हम्म
रियासत ने हमेशा अपने लोकल लोगों को प्रोटेक्ट तो करना है। इसका मतलब ये तो नहीं है कि मैं जो है ना अफगानिस्तान के सारे लोगों को लेबर को लाके पाकिस्तान में लगा दूं, अपने लेबर को घर में बिठा दूं, मेरा लेबर क्या खाएगा? ये तो पॉलिसी रियासत को बनानी है। अब बात यह है कि एक अफगानी अगर पाकिस्तान में आकर उसने बिजनेस किया, ठीक है, लेकिन वो लीगल बिजनेस करे ना, इलीगल क्यों करता है? हुंडी के जरिए क्यों करता है? कैश ट्रेड क्यों करता है? बैंक के जरिए कारोबार क्यों नहीं करता?
हम्म सही।
आप जितने अफगानी बिजनेसमैन हैं जो पाकिस्तान में बैठे हैं, खासतौर पर के पी के में बैठे हैं, वो सारे लिक्विड कैश के अंदर डील करते हैं। वो कोई एक बंदा भी, ज्यादातर लोग जो है ना उसके ऊपर अकाउंट के ऊपर, बैंक के ऊपर जिसे कहते हैं कि काम नहीं करते। वो उसकी वजूहात क्या है वो उसके ऊपर अलग बात, अलग एक बहस है। वो टैक्स नहीं देना चाहते हैं, वो उस एम्बिट में नहीं आना चाहते हैं, वो उस नजर में नहीं आना चाहते रियासत के, वो एक अलग बात है। उसकी बुनियादी वजह यह भी थी कि रियासत में कुछ ताकतवर हल्के थे जो उनको सर पे हाथ रखते थे, क्या क्योंकि उन्हें उस बॉर्डर में जरूरत थी उनकी, और ये एक स्ट्रक्चर था हमारी रियासत के अंदर, ये स्ट्रक्चर, ये चीज बुनियाद मौजूद थी। स्मगलिंग एक स्ट्रक्चर के तौर पर हमारे रियासत में मौजूद है। इस चीज को अगर रियासत आज ये समझती है कि ये खत्म करनी चाहिए, और वो जो ताकतवर हल्के जो इस चीज में इन्वॉल्व थे, अगर वो ये समझते हैं कि ये हमारी जो प्रैक्टिस है वो गलत है, हमें इस चीज को रोकना चाहिए, तो मैं ये समझता हूँ जाती तौर पर ये एक अच्छा अमल है, बुरा नहीं है। लेकिन जाहिर है उसके इम्पेक्ट के ऊपर एनालिसिस होना चाहिए।
जी, Syed Muzammil साहब, आप कैसे देखते हैं ये जो तमाम वन पॉइंट सेवन मिलियन, सत्रह लाख के करीब इलीगल अफगान रेफ्यूजीज जिनसे पाकिस्तान को वापस अफगानिस्तान भेजने की बात हो रही है, कितना रियलिस्टिक है आपकी गवर्नमेंट के लिए इसको जो है अचीव कर पाना, उन तमाम लोगों को वापस भेजना? उसके बाद एक छोटा सवाल और पूछूंगा जी आपसे।
देखिए, पहली बात यह है कि इसका सोल ऑब्जेक्टिव जो है वो इन अफ़गान मुहाजिरीन को निकालना नहीं था, बल्कि ये था कि Afghan Taliban के ऊपर प्रेशर डाला जाए कि वो हमारे फॉरेन पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स को एक्सेप्ट करें। वो नहीं कर रहे, इसके इसीलिए इस टैक्टिक को यूज़ करके उनको प्रेशराइज करने की कोशिश की जा रही है, जो कि बहुत बुरी बात नहीं है, तमाम स्टेट्स करती हैं। मेरा कंसर्न ये है कि आपने पहले जिस तरह मैंने एक्सप्लेन किया एटीज़ से कि गुलबदीन हिकमत यार से लेके कितने ऐसे अफराद थे जिनको अपनी बॉर्डर स्पेस के अंदर आपने जगह दी जो कि अफगानिस्तान में बदअमनी फैला रहे थे। फ्रॉम the nineties शुरू हो जाएं आप, तो एक क्राइसिस आप हाइपोथेटिकली ज़रा सोचते हैं कि मैं आपके घर में एक क्राइसिस पैदा करूं, जब आप वहां से सामान उठा के मेरे घर आ जाएं तो मैं कहूं मैंने तुम्हारे ऊपर एहसान किया, अब तुम्हें मेरा एहसान मानना चाहिए। ये लॉजिक है हमारी। तो इसीलिए मैं ये नहीं कहता कि ये लीगली यहाँ पर ये लोग ठहरे हुए हैं, क्योंकि यहाँ पर लीगली भी तकरीबन बाईस लाख अफगान मुहाजिरीन मौजूद हैं जो वीज़ा लेकर आए हैं। लेकिन मसला ये है कि पहले आप एक तज़किरा नाम का एक डॉक्यूमेंट दिया करते थे जो कि एक स्पेसिफिक जगह पर रहने के लिए उनको परमिशन ग्रांट करता था। अब वो तज़किरा को वायलेट करके कुछ लोग आगे आ गए, उन एरियाज़ में चले गए जहाँ पे उनको परमिशन नहीं थी। तो आपने भी उसको डेलिबरेटली इग्नोर किया क्योंकि आपके भी फॉरेन पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स यही थे। ज़ियाउल हक साहब कोई दूध पीते बच्चे तो नहीं थे। जब उन्होंने पाँच अरब डॉलर लिया था अमेरिका से अफगान मुजाहिदीन को वहाँ इंस्टॉल करके रशिया को मारने के लिए, तो उनको आइडिया था कि ओपीएम भी आएगी, क्लैशनिकोव भी आएगी और अफगान मुहाजिरीन भी आएंगे। ये सब जानते होने के बावजूद उन्होंने अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी को सपोर्ट किया। हमें ये कहा ये अल्लाह की जंग है, और लड़ी किससे? अमरीकी डॉलर से। सी आई ए के चीफ को यहाँ बुला के जहाद के लेक्चर दिलवाए और पाकिस्तान का पूरा नॉर्थ और नस्लों को बर्बाद कर दिया। तो अगर आप ये कहें कि हमें इल्म ही नहीं था कि ये सब इतना बड़ा क्राइसिस आ जाएगा, तो ऐसा तो हो नहीं सकता। तो मेरा कंसर्न ये है कि आपने सत्रह लाख लोगों की शायद सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद सबसे बड़ी मूवमेंट हो अगर तो ये हो जाती है, तो आपने इतने बड़े नंबर को सिर्फ बीस दिन दिए हैं यहाँ से जाने के लिए, सब कुछ रैप अप करने के लिए। पहला मसला ये है। दूसरा मसला ये है कि इसमें से सारे ट्रेडर्स नहीं हैं, बहुत बड़ी प्रपोर्शन उन लोगों की है जो कि असाइलम सीकर तो हैं लेकिन लीगली असाइलम सीक करके नहीं आए। उन्हें पता है कि हम वहाँ जाकर बैठे। पहली बात तो यह है, पाकिस्तान की स्टेट को कैटेगोरिकली कहना चाहिए कि कोई खातून को फोर्स नहीं किया जाएगा वहाँ जाने के लिए, because that country is an absolute hell for women.
No women should exist in Afghanistan. जिस तरह की वो रेजिम है जो कहते हैं कि गली में नहीं जाना, बाहर नहीं जाना, मुल्क छोड़ के नहीं जाना, स्कूल नहीं जाना, यूनिवर्सिटी नहीं जाना, तो ख़वातीन को तो हमें बेदखल करना ही नहीं चाहिए, अफ़गान ख़वातीन को, चाहे वो पाकिस्तान में लीगली हैं या इलीगली हैं, ऑन ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स। दूसरी बात यह है कि इसमें हज़ारा कम्युनिटी की तरह के बहुत से लोग भी मौजूद हैं जो कि उन माइनॉरिटीज़ में से हैं जो एब्सोल्युटली एंडेंजर्ड हैं, जिनको वहाँ पे गाजर और मूली की तरह वो काटते हैं। अगर आप उनको भी बीस दिन में फोर्स करके वापस भेजेंगे तो इंटरनेशनल लॉज ये भी कहते हैं, एमनेस्टी ने भी कंसर्न शो किया है इसके ऊपर, कि आप पहले ये देख लें कि इसमें से पॉलिटिकल असाइलम सीकर्स कितने हैं, पहले उसको क्वालिफाई करें, उसके बाद इनको बेदखल करें, और थोड़ा टाइम स्पैन जो है वो बड़ा रखें। अगर मैंने कोई कारोबार को समेट के यहाँ से जाना भी है, मेरे पास एक रियलिस्टिक अमाउंट तो होना। इस्लामाबाद के अंदर अभी बहुत से अफगान पनाह गज़ीन जो हैं वो खुले आसमान तले बैठे हुए हैं, उनको कोई किराए का घर नहीं दे रहा, उनको हॉस्टल से निकाल रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि बिल्कुल इलीगल जो इमिग्रेंट्स हैं उनके अगेंस्ट कोई ना कोई रिफॉर्म होनी चाहिए, लेकिन उसका तरीका ऐसा हो कि आपके लिए एक सिंपैथी क्रिएट हो, ना कि गुस्सा क्रिएट हो, रेशल प्रोफाइलिंग में वो कन्वर्ट ना हो जाए। क्योंकि ये बीस लाख जो लीगल यहाँ बैठे हुए हैं, अगर आपने उनको भी इसमें लपेट दिया कि क्रिमिनल है सारे। अभी टैक्सेशन की बात हो रही थी, पाकिस्तान में डायरेक्ट टैक्स देने वाले लोगों की प्रपोर्शन छः से आठ परसेंट है। तो अगर हम ये समझते हैं कि अफगान टैक्स नहीं दे रहा, पाकिस्तानी टैक्स दे रहा है, नहीं दे रहा। अगर आप ये समझते हैं कि कोई गुड तालिबान है और कोई बैड तालिबान है, तो फिर आपने इसका मतलब है कि सुसाइड अटैक करवा दिया इस मुल्क के ऊपर पहले ही। उसकी वजह यह है कि आइडियोलॉजी इस डेमोग्राफिक से डिफाइन नहीं होती, वो पॉलिटिकल will say define होती है। पॉलिटिकल will में क्या डिफरेंस है टी टी पी और Afghan Taliban के? सिर्फ एक फ़र्क है कि टी टी पी इस तरफ अपना प्रोविंस समझती है कि इसको बनाएंगे और Afghan Taliban उस तरफ समझती है। क्या वो दोनों मिसोजिनिस्ट नहीं है? बिल्कुल हैं। क्या फंडामेंटलिस्ट नहीं है? बिल्कुल हैं। क्या सऊदी सलाफिज्म पे उनका यकीन नहीं है? बिल्कुल है। क्या माइनॉरिटीज़ को एक्सटर्मिनेट नहीं करते? बिल्कुल करते हैं। क्या वुमेन एजुकेशन के ख़िलाफ़ हैं? दोनों खिलाफ हैं। तो फ़र्क क्या था दोनों में? कोई भी नहीं, कोई फ़र्क नहीं था। इसीलिए जिन लोगों ने ये कहा कि उनको हार्बर नहीं करेंगे, उनके सामने रिजल्ट है कि पाँच छः हज़ार फाइटर को उन्होंने आते साथ छोड़ दिया। अब मसला ये है कि Afghan Taliban की जो गवर्नमेंट है उसकी वो रिट नहीं है जो हम यहाँ बैठ के समझते हैं। अगर रिट है तो मैं चैलेंज करता हूँ किसी पाकिस्तानी लीडर को कि ये उठ के कहें कि आप जाके दाइश खुरासान के अगेंस्ट कार्रवाई करके दिखाएं, एक कार्रवाई करके दिखाएं, Afghan Taliban की गवर्नमेंट उनके अगेंस्ट नहीं कर सकती। इतनी कमज़ोर है कि ये डरते हैं कि अगर टी टी पी का और दाइश खुरासान का अलायंस हो गया तो हमारी गवर्नमेंट गिर जाएगी। तो ऐसी वीक गवर्नमेंट को आपने बैक करके सारे एग्स उनकी बास्केट में डाल दिए जो अपने लिए लड़ने को तैयार नहीं है। आप देख लीजिए चाइना ने जाकर उनसे क्या मांगा कि एटम के अगेंस्ट कार्रवाइयाँ करें, ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट, वो आज तक नहीं कर सके। तो वो किसी टेररिस्ट के हाइड आउट को कैसे डिस्ट्रॉय करेंगे? उनका अपना मॉडल भी यही है। ये गुरिल्ला वॉरफेयर की टेरिटरी है। पिछले दो अभी तक वही चलता जा रहा है वहाँ पे। तो इसीलिए जिसने भी ये एक्सपेक्ट किया कि उनके आने से टी टी पी ख़त्म हो जाएगी, वो तो जहालत कर रहा था। इन्होंने सिर्फ हार्बर करना था टी टी पी को, जो कर लिया उन्होंने, और उससे पाकिस्तान में जो टेररिज्म के जो नंबर्स हैं आपके सामने हैं, उस पर कोई डिबेट नहीं हो सकती कि तीन सौ परसेंट इंक्रीज ऑन फैक्ट्स हो चुका है। It's not a debatable point at all. तो जिन्होंने भी ये बात की थी, मैं तो कहता हूँ जनरल फैज़ ने जाके चाय पी थी वहाँ पे, उनको भी पकड़ें, पूछें उनसे कि आपने किसके ईमा पे जाके ये बात की उनसे, या किसके ईमा पे इमरान खान ने कहा कि मैं पाँच हज़ार टी टी पी के फाइटर्स को के पी के में सेटल करवाऊंगा, जो जो है वो ज़िबा कर रहे थे पाकिस्तानियों को, जो उनके सरों से फुटबॉल खेल रहे थे, उसको इन जनाब ने सेटल करना था वहाँ पे। तो इनका एहतसाब होना चाहिए। इनसे सवाल करें कि आपको किसने ये अथॉरिटी दी कि पाकिस्तान के लोगों की जानों से खेलें आप लोग। तो करंट एस्टैब्लिशमेंट ने भी इस बात को एक्सेप्ट किया है कि ये पॉलिसी गलत थी, इसको रिवर्स करना है हमने। तो जिन्होंने इस गलत पॉलिसी को बनाया उनसे जवाब भी लें, सिर्फ उनको ब्लेम करके खामोश होने से मसला हल नहीं होगा।
जी, बिल्कुल सही है। मैं एज़ एन आउटसाइडर जब देखता हूँ तो एक कॉन्ट्रडिक्शन मुझे पाकिस्तान के अंदर दिखाई देता है कि अपने ईस्ट में यानी कि हिंदुस्तान में पाकिस्तान चाहता है कि एक सेकुलर हुकूमत हो और अपने वेस्ट में यानी अफगानिस्तान में वो चाहता है कि एक शरी हुकूमत हो। अपने लिए आधा तीतर आधा बटेर वाली एक हाइब्रिड किस्म का ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान बनाया हुआ है। तो Afghan Taliban के नज़दीक तो इस किस्म की कॉन्ट्रडिक्शंस नहीं है। वो जिस आइडियोलॉजी में यकीन रखते हैं, वो अपने मुल्क को अगर शरीयत के ऊपर चलाना चाहते हैं तो वो चाहेंगे कि पाकिस्तान के अंदर भी वही निज़ाम हो। ये कॉन्ट्रडिक्शन तो आपका है। तो वेल ये देखना होगा कि पाकिस्तान की हुकूमत अब इसे कैसे टैकल करती है। मैं चाहता हूं कि एक सवाल अब्बास मूसवी साहब से पूछ लें, उसके बाद हमारा की तरफ चलते हैं। अब्बास साहब, ये टी टी पी को लेकर पाकिस्तान के पास क्या चॉइसेस हैं? मेरी नजर में तो दो ही चॉइसेस हैं, या तो अपने बॉर्डर्स को सिक्योर कर लें, अगर नहीं कर सकते हैं तो फिर Afghan Taliban के साथ में कभी ना कभी जंग के लिए तैयार रहें। आप क्या कहेंगे?
देखें अरविंद साहब, एक बात तो डिसाइडेड है, मैं ये समझता हूँ ज़ाती तौर पर कि इंडियंस को हक है कि वो अपने मुल्क में जो उनसा भी निज़ाम लाएँ वो खुद लाएँ, अफ़गानियों को हक है कि वो अपने मुल्क में कोई भी निज़ाम लाना चाहते हैं वो खुद लाएँ। रियासत पाकिस्तान या रियासत पाकिस्तान के किसी को ये हक हासिल नहीं है कि हम ये कहें कि अफ़गानिस्तान में ये निज़ाम होना चाहिए या इंडिया में ये निज़ाम होना चाहिए। हाँ, मैंने पहले से बात की स्ट्रक्चर के अंदर पाकिस्तान की या जो एस्टेब्लिशमेंट का रोल रहा है।
लेकिन एक sorry to interrupt sorry to interrupt sir, बात यह है कि जब जब कभी भी अफगानिस्तान में इलेक्शंस की बात हुई, अगर पाकिस्तान के अंदर इस्लामिक डेमोक्रेसी हो सकती है तो तालिबान को भी तो चाहिए था कि वो अफगानिस्तान के अंदर इलेक्शंस में जाते, उनको भी लग पता जाता कि वहां पे अशरफ गनी की गवर्नमेंट के पास में ज्यादा लोगों का सपोर्ट है या उनके पास है, मगर उन्होंने ऐसा नहीं किया। और उन और तालिबान का जो कोई भी उनका ये कहें कि तरीक़ेकार था, पाकिस्तान की हुकूमत, आपकी एस्टेब्लिशमेंट उससे अग्री करती थी कि तालिबान को ही आना चाहिए, चाहे वो बंदूक के जोर पर ही आए।
देखें अरविंद साहब, दुनिया में आप अगर इंसर्जेंसीज को स्टडी करें तो जो लोग बंदूक की नोक पे निज़ाम को तब्दील करना चाहते हैं वो हमेशा से ज़्यादा नहीं होते, उनको वोट हमेशा से कम पड़ता है। वो हमेशा से कोशिश ये करते हैं कि ताकत की बुनियाद पे तब्दीली लाई जाए। यही सूरत हाल अफगानिस्तान के अंदर तालिबान की भी है। इसमें दूसरी कोई राय नहीं है कि पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट का एक बहुत बड़ा रोल रहा है अफगानिस्तान के अंदर इस तालिबान को लेके, मुजाहिदीन को लेके, जैसे कि मुजम्मिल साहब ने बात किया अमेरिका के लिए रशिया के साथ लड़ना, तो ये चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि रियासत पाकिस्तान को आप ये समझ लेना चाहिए कि अफगानिस्तान के अंदर अगर कोई अफगान हुकूमत है, Afghan Taliban है, तो वो अपनी हुकूमत को चलाएं। हमें मैं ज़ाती तौर पर यह समझता हूँ एक सियासी वर्कर होने की हैसियत से रियासत पाकिस्तान के अंदर आ, किसी भी किस्म किसी भी बंदे को यह हक हासिल नहीं है कि वो वहाँ पे किसी भी किस्म की कोई मैनिपुलेशन करे। ये एक अलग बात है कि तालिबान के बारे में टी टी पी के हवाले से जो बात हम करते हैं उसकी वजह यह है कि ये जो बात की मुजम्मिल साहब ने गुड तालिबान और बैड तालिबान की, इसको मैं बिल्कुल टोटली एग्री करता हूँ। ये एक बहुत बड़ा गंदा मजाक पाकिस्तान के लोगों के साथ खेला गया, एस्टेब्लिशमेंट ने एक ऐसा मजाक किया गया और ये सारी जो स्टोरी बनाई गई ये बेसिकली थी कंकॉक्टेड। लोगों को हायर किया गया, उनको पैसे दिए गए, उनको इस्तेमाल किया गया, लेकिन जब उनको पैसे देने वाले लोग कुछ पाकिस्तान से ज़्यादा अमीर मिल गए तो उन्होंने कुछ और काम करना शुरू कर दिया जो आज हमारे गले पड़ गया है। और ख़ास तौर पर जो साबिका हुकूमत थी इमरान खान साहब की, उन्होंने जो पॉलिसी बनाई, उन्होंने जो जरगा भेजा, जिन्होंने टी टी पी के साथ मुज़ाकरात किए, वो एक बहुत बड़ा मजाक था इस रियासत पाकिस्तान के उन शहीदों के साथ जिन्होंने अपने जानें इस मुल्क के लिए कुर्बान की, उन फौजों के साथ जिनके लाशों को जो है ना इन्होंने ताराज किया, जिनके सरों से इन्होंने फुटबॉल खेला। मेरा ये ख्याल है कि टी टी पी को पाकिस्तान के अंदर अगर हुकूमत डील करना चाहे तो सिर्फ और सिर्फ हुकूमती रिट कायम करने के अलावा किसी किस्म की मुज़ाकरात करना उन शहीदों के साथ मजाक है और इस रियासत के लोगों के साथ जुल्म है। और मैं ये समझता हूँ आज भी हमारी एस्टेब्लिशमेंट उस लिहाज से क्लियर नहीं है। हमारे ऐसे लोगों के ऊपर हाथ रखा जाता है और ताकत को इस्तेमाल किया जाता है, या उस तरह के जो आउटफिट्स हैं उनके ऊपर किसी न किसी लेवल पे जाके नरमी बरती जाती है और ऐसे लोगों को प्रोटेक्ट किया जाता है जो इस तरह की एक्टिविटी में होते हैं। ये एक बहुत बड़ा जुल्म है, ज़्यादती है और एस्टेब्लिशमेंट के इस रूल को किसी सूरत भी हमें अप्रिशिएट नहीं करना चाहिए बल्कि कंडम करना चाहिए और सियासी लोगों को इसके ऊपर खुल के अपनी ख्यालात का इजहार करना चाहिए। इस तरह की एक्टिविटी को कंडम करने से ही मसाइल हल होंगे।
जी, टी टी पी को लेके जैसा मैंने कहा कि मेरा जो सवाल था कि क्या ऑप्शन है पाकिस्तान की हुकूमत के पास, क्या वो कर सकते हैं, जबकि ये सब जानते हैं कि सेंचुरी तो उनको बॉर्डर के उस पार मिलती है।
मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के पास देखिए, बात तरीक़ाकार ये होता है कि हमेशा आप स्टिक एंड कैरी का रोल फॉलो करते हैं, लेकिन किसी भी किस्म के मुज़ाकरात टी टी पी के साथ पॉसिबल ही नहीं है। एज आ रियासत के बाशिंदे के, पाकिस्तान के बाशिंदे के, पाकिस्तान के आम शहरी की हैसियत से मैं ये समझता हूँ कि एक ऐसे आउटफिट के साथ मुज़ाकरात करना जो आपके सरों के साथ फुटबॉल खेलते हों, आपके साथ किसी किस्म के किसी लेवल पे आके आपके साथ बैठने के लिए तैयार ना हो, उनके साथ किसी भी किस्म के मुज़ाकरात पॉसिबल नहीं है।
तो आपकी बात का मैं ये मतलब निकालता हूँ, माफ़ करें वक़्त थोड़ा कम है, कि अ, सिवाय जंग के और कोई दूसरा ऑप्शन है नहीं और जंग टी टी पी पे होनी एक तरह से, जैसा आपने कहा Afghan Taliban और टी टी पी में कोई फ़र्क नहीं है, तो वो जंग उस पार भी जा सकती है।
रियासत पाकिस्तान को टी टी पी के साथ हमेशा से बिल्कुल नहीं, टी टी पी के साथ देखिए, जंग बात यह है अरविंद साहब, हम आ, किसी बॉर्डर में जाके जंग क्यों करें? बगैर किसी रीजन के हम हमला अफगानिस्तान में क्यों करें? आप मुझे अफगानियों के साथ लड़ाना क्यों चाहते हैं? देखिए पाकिस्तान ने देखें
मैं नहीं चाहता मैं नहीं चाहता लेकिन दुनिया भर के तमाम पॉलिटिकल एनालिस्ट जो पाकिस्तान पर देखते हैं, उनका उनका भी यही मानना है कि ऑप्शन है क्या और? या तो आप अपने बॉर्डर्स को सिक्योर कर लें और अंदर अपने अपनी सिक्योरिटी को मेंटेन करें, या फिर आपको उस तरफ जाना पड़ेगा जहाँ से ओरिजिनेट हो रही है प्रॉब्लम।
देखिए बात बात यह है बात यह है अरविंद साहब, देखिए बात यह है अरविंद साहब, आपने इस बात को महसूस किया होगा कि रियासत पाकिस्तान जो बॉर्डर है अफगानिस्तान के साथ उसको सिक्योर करना चाहती है। रियासत पाकिस्तान ने उस बॉर्डर के ऊपर बाड़ लगाया, उधर अपनी फौज इंस्टॉल की, उधर अपने चेक पोस्ट बनाए, बॉर्डर को सख्त किया, ट्रेड को जो इलीगल जो स्मगलिंग के रास्ते थे उनको बंद किया।
हुँ, हुँ। बिल्कुल।
और आपने देखा कि ये अफगान जो तालिबान है या अफगान जो पख्तून जो उनका कल्चर है या जो ग्रेटर पख्तूनख्वा की बात करते हैं, उन्होंने इस चीज़ को तस्लीम नहीं किया और वो ये समझते हैं कि ये बाढ़ जो है, ये जो बॉर्डर को सिक्योर करना मुनासिब नहीं है। तो ये एक आप दूसरे अंदाज में आपकी जो बात है उसको मैं इस लिहाज से कहूँगा कि एक आइडियोलॉजिकल क्लैश है। अब ये कब मटेरियलाइज होके क्लैश की तरफ जाता है वो एक अलग डिबेट है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि रियासत पाकिस्तान इसमें बड़ा कंसर्न है। अगर कंसर्न ना होता तो अपने फंड्स का इतना बड़ा बजट अफगानिस्तान के इतनी बड़ी सरहद के ऊपर बाड़ लगाने पे खर्च नहीं करता, सिक्योरिटी मेजर्स लगाने पे खर्च नहीं करता, रेडार्स लगाने पे खर्च नहीं करता, उन बॉर्डर्स को सिक्योर करने पे खर्च नहीं करता, या जो इलीगल वहां पे बहुत सारी स्मगलिंग है जो उस बाढ़ की वजह से रुक गई है, इस बात को मेरे ख्याल में इंटरनेशनल कम्युनिटी को और दूसरे ममालिक को भी तस्लीम कर लेना चाहिए। इस बारे में पाकिस्तान बड़ा कंसर्न है, वो ये समझता है कि इस बॉर्डर को इस तरह अनअटेंडेड नहीं छोड़ना चाहिए। लेकिन अब बात यह है कि जहां तक कहां तक कामयाब हुआ है ये एक अलग डिबेट है। जाहिर है वो खातिर ख्वाह कामयाबी हासिल नहीं हुई, लेकिन रियासत को इस हवाले से अपनी पॉलिसी बड़ी डिटरमिन है कि उन्हें इस बॉर्डर को सिक्योर करना चाहिए, इस स्मगलिंग को रोकना चाहिए और इस बॉर्डर को सिक्योर करना चाहिए ताकि ये मसाइल जो बढ़ते जा रहे हैं ये रुकें।
जी, और इसी को लेकर पाकिस्तान की जो एपेक्स कमेटी है, उन्होंने तकरीबन बीस पॉइंट दिए हैं एक-एक करके। मैं सारे तो नहीं अब यहाँ पे कवर कर सकता, मगर एक पॉइंट हमारा, मैं आपसे इसे लेकर सवाल पूछना चाहूंगा। एपेक्स कमेटी ने कहा है जी कि इस्लाम जो है वो तो अमन का मजहब है और स्टेट टॉलरेट नहीं करेगा कि मजहब की कोई इंटरप्रिटेशन करे अपनी तरफ से, अपने एक सियासी गोल्स को, अपने सियासी मकासद को हासिल करने के लिए। तो मैं हैरान इस बात पर हूं कि जो मुल्क बना ही मजहब के नाम पर हो, उसमें से आप मजहब और सियासत को अलग करेंगे तो कैसे करेंगे?
अरविंद, उससे पहले तो मैं ये बात जो अब्बास साहब बता रहे हैं कि वो जो हमारे बॉर्डर लाइन को सिक्योर करने की, तो वो तो मैं एक थोड़ी सी बात याद करवाना चाहती हूँ कि अठारह सौ तिरानवे में ब्रिटिश ने जो ड्यूरंड लाइन बनाई थी वो आज तक अफगान नहीं मानते, ना ही वो मानेंगे। तो आपका जो बॉर्डर है वो आप मानते हैं, वो बॉर्डर उसको नहीं मानते। और दूसरी बात मैं ये कहूँगी कि आप अगर इनको अफगान, पहले मैं एक दो वो टॉपिक उसके बाद मैं आपकी बात पे आती हूँ कि आप अगर अफगान मुहाजिरीन को जिस तरह से आप कह रहे हैं कि हमने इतना वक्त दे दिया बीस दिन और हम उनको भेजना चाहते हैं, तो बेसिकली तो जैसे मुज़म्मिल ने कहा, ये मुझे एक किस्म का जैसे डर के एक रिएक्शन नहीं देता कि जी हम आपको कब से मिन्नतें कर रहे हैं लेकिन आप हमारी बात मान नहीं रहे, अब हम आपको आंखें दिखा रहे हैं। ये कोई रियलिस्टिक अप्रोच नहीं लगती। अगर आपने वाकई सत्रह लाख के करीब आपने अफगानियों को भेजना है, आप उनको कुछ एक टाइम फ्रेम दें और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें एकदम से ऐसे आ, आ, ये रियलिटी बेसिस पे नहीं लगता। और अगर आप वाकई ही थोड़ा बहुत सीरियस थे और आपके इंटरेस्ट नहीं थे इंडिविजुअल्स के, चाहे वो स्टेट से थे, चाहे वो पॉलिटिक्स से थे, चाहे जो भी, तो आप ईरान ने भी, ईरान के पास भी सात आठ लाख के करीब अफगानी गए थे, तो उन्होंने सौ किलोमीटर की एक लाइन बना दी थी कि उसके आगे जो है मुल्क में वो अफगान नहीं जा सकते थे। आपके अफगान तो कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पूरे पूरे मुल्क में फैल गए, जबकि बज़ाहिर आपने भी एक लाइन बनाई थी। तो सारा कुछ किया, किया कराया तो आपका है। फिर उसके बाद एक पॉइंट आप लोगों ने डिस्कस किया बार बार, गुड तालिबान एंड बैड तालिबान, तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा डिसएग्री करूंगी आप लोगों से कि वो क्यों समझते थे जी, वो क्यों ना समझें। एक तालिबान बनाने वाले, जब आप एटीज़ से स्टार्ट करें, आपको सेकुलर कंट्री नहीं चाहिए था, वहां पर आपने जब सेकुलर हुकूमत थी उसको गिराने के लिए आपने वहां के तीन मुल्ला पकड़े, उनमें साथ तीन मुल्ला आपने जमा किए, आपने अमेरिका को साथ मिलाया और उसके बाद आपने वहां पे सोवियत यूनियन के साथ जंग की और उसके बाद आपने तालिबान, आपने मदरसे बनाए और वहां से आपने तालिबान निकाले। मतलब आपने बनाए, और जब आपने बनाए तो आप कहते हैं हमने गुड वाले तालिबान बनाए। जब आपने गुड वाले तालिबान बनाए तो उसमें से उसके बाद जो अलकायदा आया, अरब से भी आ गया और एक जगह से और से भी आ गया। जब वो लोग शामिल हो गए, उन्होंने अलकायदा बना ली। अलकायदा का मिशन था अमेरिका और तालिबान का मिशन था अफगानिस्तान, सोवियत यूनियन। अब ये जो आपने मुरब्बा बना लिया, अब अलकायदा को टारगेट करने के बाद जब उन्होंने एक तालिबान टी टी पी बना ली, अब वहां से बैड तालिबान शुरू हुए। तो ये जो सुनने वाले भी कंफ्यूज ना हो या कभी भी कि गुड तालिबान हमारी गवर्नमेंट, हमारी स्टेट कहती है वो वाले हैं जो हमने बनाए थे एटीज में, और बैड तालिबान वो है जो अलकायदा से निकल कर आगे टी टी पी और ये बैड तालिबान। तो ये ये लोग बड़े क्लियर होते हैं और इनको पता था ये गुड बैड।
जी, सही। सही।
लेकिन आप अगर कहें कि वो बच्चों को छोड़कर अपने ये फैमिलीज का या पख्तून उनको छोड़ के यहाँ पर जाएंगे तो ये पॉसिबल नहीं होगा।
औरतें भी सफ़र करेंगी। और आप जो बात करें कि इस्लाम के नाम पे बना हुआ मुल्क है और इसके ऊपर आप कैसे कह सकते हैं कि पॉलिटिक्स या वो अलग हो जाएगी, तो मेरे ख्याल में अगर आप मज़हब के नाम पर भी मुल्क बना है तो आप पॉलिटिक्स और बाकी पॉलिसीज़ जो हैं, इस्लाम, आप उसको इस्लाम को ख़त्म करने को नहीं कह रहे। अगर स्टेट चाहे, अगर हमारे बड़े साहब चाहें, अगर हमारी पाक कंपनी चाहे तो वो ये कर सकती है। जब आपको पाक कंपनी छिहत्तर सालों में घोल घोल कर पिलाया सिलेबस के ज़रिए कि यही आपका ओढ़ना बिछोड़ना है और यही आपकी सियासत है, और अब वो अगर कह रहे हैं, लेकिन मैं मानती नहीं हूँ, क्योंकि जैसे ही दो साल दो साल पहले आप चाय पीकर, दो साल पहले और पॉलिसीज थी, दो साल पहले बाद अब आप कह रहे हैं कि ये हमारी पॉलिसी नहीं होगी, हम सियासत में मज़हब को इस्तेमाल नहीं करेंगे, अब हम लोग तालिबान के साथ हम बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे कि हम लोग उनको टॉलरेट नहीं करेंगे। तो पर्सनली जो मेरी अप्रोच है या जो मेरा आ, मानना है, मैं नहीं समझती कि इसमें से कुछ भी सच होगा, क्योंकि नैरेटिव यहाँ बदलते हुए देर नहीं लगती, क्योंकि पॉलिसीज जो हैं वो यहाँ पर जब बनाई जाती हैं वो इंडिविजुअल बनाते हैं, यहाँ पर कोई भी असम्बली पॉलिसीज नहीं बनाती कि आप ये समझें कि जो ये बात कही गई है इस पे अमल होगा, तो मैं इसको इस तरह से नहीं समझती, कुछ नहीं होगा ऐसे।
जी। जी, तो आप ये कह रही हैं विशफुल थिंकिंग के ऊपर बेस्ड है, इसके ऊपर अमल दरामद होता हुआ आपको दिखाई नहीं दे रहा है।
और अगर चाहे तो कर सकते।
आखिरी सवाल मैं आप तीनों से एक-एक करके पूछना चाहूँ।
एक और चीज जरूर ऐड करना चाहूंगी कि अगर आप ये समझें कि यहाँ पर अमल होगा और आपकी इस पॉइंट पे, इस एजेंडे पे जो आपने एपेक्स कमेटी का बताया है कि इस पे भी वो सीरियस हैं, मैं इसलिए भी नहीं मानती कि जो सारा कुछ करने वाले हैं और आज जो मासूम जाने जा रही हैं, तो आप में से कोई एक मुझे शख्स बता दे कि कोई जो इमरान खान को तो हम टारगेट कर रहे हैं, ठीक है ठीक है, लेकिन उनको भी, उस मासूम इंसान को भी जो फाइलें दिखाते तो जो बताते थे कि ता, गुड तालिबान के बारे में, और उन्होंने वो जो नारे लगाते थे, तो क्या उस उन जर्नैल्स को, जनरल बाजवा और जनरल फैज को कोई कटहरे में लाएगा? और अगर नहीं लाएगा तो मैं नहीं मानती कि इसमें से कोई भी संजीदा बात है, सब मजाक है।
जी, अ, सैयद मुज़म्मिल साहब, इन दिनों पाकिस्तान में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट लाने की बहुत ज़्यादा बात हो रही है, तो पाकिस्तान को क्या स्टेप्स उठाने पड़ेंगे जिसके चलते जो ओवरसीज इन्वेस्टर्स हैं उनका पाकिस्तान के अंदर कॉन्फिडेंस बढ़ेगा?
देखिए, मैंने अगर कोई जिसे कहते हैं ना कोई पाँच सौ छह सौ गज का प्लॉट भी लेना हो ना, तो मैं पहले देखता हूँ कि उस सोसाइटी में कोई कॉन्फ्लिक्ट तो नहीं है। तो अगर हम ये एक्सपेक्ट करें कि बाहर से कोई इतना बड़ा इन्वेस्टर बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इंडस्ट्री ला के यहाँ एप्पल की फ्रेंचाइज खोल लेगा, तो ये तो अनरियलिस्टिक है। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि पाकिस्तान ने जब ए पी एस में एक सौ बत्तीस छोटे बच्चों को ज़िंदा जला दिया था टी टी पी ने, जिसको कंडेम भी नहीं किया पाकिस्तान के बहुत से क्लैरिक्स ने, उसके बाद एक डॉक्यूमेंट बनाया था हमने, उसका नाम था नेशनल एक्शन प्लान, और आज तक उसके एक भी क्लॉज पे अमल नहीं किया। अनलेस उस डॉक्यूमेंट पे कंप्लीटली अमल नहीं होता, यहाँ ना पीस आ सकता है, ना इन्वेस्टमेंट आ सकती है, ना यहाँ पर एक ह्यूमनिस्ट रियासत बन सकती है।
उसकी वजह यह है कि ये सारा जो सिक्योरिटाइजेशन का क्राइसिस है और क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है, इसको ख़त्म हम तब करेंगे जब अपने मुल्क के अंदर ऐसे लोग ना बैठे हों जो कि सिंपैथी रखते हों उन टेररिस्ट लोगों से जो कि बैठे हुए हैं। अब ऐसा मीडिया लैंडस्केप बन रहा है कि नए नए चैनल खुल रहे हैं, यूट्यूब पे बड़े बड़े क्रिप्टो मुल्लाज को बिठाया जा रहा है, पॉडकास्ट के माइक पड़े हुए हैं आगे और लाखों रुपए का सेटअप है और पीछे से फंडिंग वहां से आ रही है और वो बैठ के हमें ये बता रहे हैं कि तालिबान कितने अजीम लोग हैं। तो पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ी तादाद है जो कि अपीजमेंट की पॉलिसी पे चलती है। एक बड़े मशहूर क्लरिक्स हैं जो दिन रात ये बता रहे होते हैं कि क्या लंबाई होगी और क्या खदो खाल होंगे उस खातून के जो कि हमें बाद में मिलेगी। अब मैं नाम लेना मुनासिब नहीं है, लेकिन वो दिन रात हमें ये बताते रहते हैं कि कितना ज़्यादा फ़ायदा होगा हमें और किस तरह से वो कंस्ट्रक्ट करते हैं इस सारे जो है वो कहना चाहिए कि जो उनको बड़ा।
बहुत सारे लोग ये कहेंगे कि आप मायूसियत फैला रहे हैं, कोई मुस्बत बात नहीं कर रहे।
हाँ, नहीं, मुस्बत बात देखें वो मायूसी फैलने से ही होती है। उसकी वजह यह है कि मैं अगर प्रॉब्लम्स को स्पॉट नहीं करूंगा तो फिर मैं खाली टॉक्सिक पॉजिटिविटी फैला दूं कि नहीं अच्छा सोचो अच्छा हो जाएगा, कुछ अच्छा नहीं होगा। दुनिया भर में जहां भी कोई चीज़ डेवलप हुई है ना, वहां पहले डिस्ट्रक्शन होती है of the existing system. Europe के अंदर भी नेशनलिज्म तबाह हुआ जो कि बैकवर्ड नेशनलिज्म था, तो उसके बाद जाके डेमोक्रेसीज प्रिवेल की। जर्मनी के अंदर देख लें क्या हुआ। तो मैं ये समझता हूँ कि एक तो नेशनल एक्शन प्लान पे अमल दरामद करना पड़ेगा, दूसरा ये कि एक डेमोक्रेटिक स्टेट होनी चाहिए।
हम्म
मुझे याद है इवन पाकिस्तान के अंदर बड़ी तनकीद होती है, लेकिन नरेंद्र मोदी ने यह बात की थी कि समझ नहीं आती पाकिस्तान में किससे बात करें। तो मैं तो यही कहता हूँ कि अगर मैं बाहर बैठा हूँ तो मुझे भी समझ नहीं आएगी कि बात फ़ोन पिंडी करना है या इस्लामाबाद फ़ोन करना है। तो पहले आप पैरेलल गवर्नमेंट को ख़त्म करें, एक जगह लेकर आएँ इक़्तिदार को, उसके बाद आपसे बाहर के ममालिक बात करेंगे और एफ डी आई का मसला हल होगा जिसकी आप भी डिस्कशन कर रहे हैं। तो parallel state has to go, national action plan के ऊपर अमल दरामद करना पड़ेगा कम्प्लीटली। दूसरा ये कि आपने जो कोल्ड वॉर के टाइम में फॉरेन पॉलिसी गोल को अचीव करने के लिए पचास हज़ार मदारिस खड़े कर दिए, उसमें से अस्सी परसेंट आज भी ब्रीडिंग ग्राउंड है टेररिज्म का। और यूनिवर्सिटीज़ आपके पास कितनी है? दो सौ, two hundred universities, fifty thousand seminaries. और उसके बाद क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं क्या बनेगा यहाँ पे? आइंस्टाइन तो पैदा नहीं होगा, ठीक है, टेस्ला तो पैदा नहीं हो जाएगा यहाँ पे। तो मैं ये समझता हूँ कि उस फॉरेन पॉलिसी को छोड़ना पड़ेगा, कोल्ड वॉर स्ट्रेटजी से निकलना पड़ेगा। और एम बी एस ने विजन ट्वेंटी थर्टी बना लिया है, जहाँ से हमने इस फॉरेन पॉलिसी को इम्पोर्ट किया था, लेकिन हमें आज तक समझ नहीं आ रही। तो वो कहते हैं ना कि नहर वाले पुल पे बुला के तो माही खुद आया नहीं, तो हमें सऊदी अरब ने नहर वाले पुल पे बुलाया और ख़ुद वो सेकुलर हो गए हैं।
हम्म।
हमें अब समझ नहीं आ रही कि हमने कहाँ जाना है। तो हमें ये समझना पड़ेगा कि इक्कीसवीं सदी है।
हाफिज।
या
जी, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि ऑप्टिमिज़्म एक अच्छी बात है, लेकिन उसके लिए कुछ बेसिस भी होना चाहिए, उसके बगैर वो स्टुपिडिटी लगती है। अ, अब्बास मूसवी साहब, आप मुल्क में सियासी इस्तेहकाम लाने की बात कर रहे थे, कैसे आएगा जनाब? जो तस्वीर सैयद मुज़म्मिल ने खींची है, उसके बाद तो फिर दूर-दूर तक उम्मीद भी दम तोड़ती हुई दिखाई दे रही है मुझे तो। आप क्या कहेंगे जनाब? और आपके क्लोजिंग रिमार्क्स इसी के साथ।
देखिए जी अरविंद साहब, मैं सियासी वर्कर हूँ, हम सियासी जद्दोजहद करने वाले लोग हैं, उम्मीद पे दुनिया कायम है।
हुँ।
सत्तर साल से इस उम्मीद के साथ कि यहाँ पे सिविल सुप्रीमेसी का राज होगा, यहाँ पे जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं वो मजबूत होंगी, यहाँ का जो स्ट्रक्चर है वो रिकंसिडर होगा, रिकंस्ट्रक्ट होगा। इन उम्मीदों के साथ हम कोशिश करते आ रहे हैं और मज़ीद कोशिश करते हुए जाएंगे। और मैं एक सियासी वर्कर की हैसियत से ये आपको बताना चाहता हूँ, मुझे दूर दूर तक कभी वो उम्मीद पूरी होती हुई नज़र नहीं आती, लेकिन उसके बावजूद हमें नाउमीद नहीं होना चाहिए। जो पॉलिटिकल लोग हैं, हमारा साहिबा ने बात की कि आप लोग सियासत क्यों नहीं छोड़ते, आप आ जाएं, आप सियासत करें, हम सियासत छोड़ देंगे। देखें, सियासत छोड़ने के लिए नए चेहरों का आना भी ज़रूरी है, लेकिन इस रियासत के स्ट्रक्चर में ये मसला है।
सर आ जाएंगे ना, आप छोड़ें। आप मतलब आप, मैं कहने का मतलब आप नहीं है जो नहीं, जो रोते हैं कि नहीं हो पा।
<laughs> मुझे बात तो करने दें, नहीं बा, बात बात मुझे पूरी करने दें।
जी।
देखिए, स्ट्रक्चर का मसला ये है अरविंद साहब, यहाँ पे पीपल्स पार्टी को तोड़ने के लिए पेट्रियट बनाया जाता है, मुस्लिम लीग को तोड़ने के लिए काफ लीग बनाई जाती है, और पी टी आई को तोड़ने के लिए इस्तेहकाम पार्टी बनाई जाती है, पार्लियामेंटेरियन पीपल। तो इस तरह के स्ट्रक्चर के अंदर एक सियासी आदमी सबसे मजलूम आदमी होता है। वो कोड़े भी खाता है, वो मिलिट्री कोर्ट्स को भी फेस करता है, वो वो उस सूखे हुए तालाब की हंस की मानंद होता है कि वो तालाब को छोड़ता नहीं है और बेशक वो खुद मर जाए। तो इस सूरत हाल में हम सूखे हुए तालाब के हंस से ही कुछ सीख सकते हैं और इस जद्दोजहद को मजीद कंटिन्यू रखेंगे। उम्मीद हम ये रखते हैं कि इंशाअल्लाह ताला एक दिन इस मुल्क के अंदर पॉलिटिकल फोर्सेस मजबूत होंगी और डेमोक्रेसी का बोलबाला होगा, सिविल सुप्रीमेसी का बोलबाला होगा।
उम्मीद मैं करता हूँ कि सियासत जी।
वो सियासत सियासत में भी करने का दिल करता है, लेकिन पंद्रह करोड़ नहीं है एम एन ए का इलेक्शन लड़ने के लिए, ये छोटा सा मसला है।
<laughs> ये मैं अगेन यही बात कर रहा हूँ, <laughs> मुज़म्मिल साहब इस पे बहुत बात करते हैं।
मैं भी यही अब अब अपनी बारी पे कहने।
अगेन बात यही है कि आपके स्ट्रक्चर में फॉल्ट है।
अगर मुझे पास
मैं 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 पहली पहली पहले क्वेश्चन का आंसर मैंने ये दिया, हमारे स्ट्रक्चर के अंदर फॉल्ट है। हमारा स्ट्रक्चर ऐसा बनाया गया है कि हमारे जो गरीब और अमीर के दरमियान, जो हैव्स और हैव्स not के दरमियान जो फासला है वो बहुत ज्यादा है।
बिल्कुल
इस मुल्क के अंदर सरमाया टू परसेंट के पास है, नाइन्टी एट परसेंट लोग मर रहे हैं। कल अगर कल मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था कि छियानवे परसेंट लोग इस मुल्क में ऐसे हैं अकाउंट होल्डर्स जिनके पास पांच लाख रुपए भी नहीं है, यानी सिक्स परसेंट लोग ऐसे हैं जिनके पास पांच लाख से ऊपर पैसे हैं।
राइट,
तो आप ये देख लें कि जो इकोनॉमी में हम बात करते हैं, दौलत का जो इर्तिकाज है वो टू परसेंट लोगों के पास है। तो यहाँ पे ये मुल्क के स्ट्रक्चर के अंदर माफिया को मजबूत किया गया है, अवाम को कमजोर रखा गया है। तो ये तो जिद्दोजहद सियासी वर्कर नहीं करनी है, और हम इसीलिए सियासी वर्कर हैं कि कोड़े भी खाएंगे, जेलें भी काटेंगे, मिलिट्री कोर्ट्स को भी फेस करेंगे, लेकिन फिर ताने भी हमने बर्दाश्त करने हैं।
बिल्कुल सर।
<laughs>
सही है, उम्मीद करता हूँ जी कि आपकी इन तमाम बातों को पाकिस्तान का नौजवान तबका भी सुन रहा होगा। Amara Iftikhar साहिबा, आपके क्लोजिंग रिमार्क्स प्लीज़।
क्लोजिंग में बस यही कि पहले जैसे मुज़म्मिल ने कहा, मैं यकीन मानिए यही कहने वाली थी कि यकीन मानिए अब्बास साहब, मेरे पास पैसे नहीं है इलेक्शन लड़ने के, और दूसरा मैं इतनी प्रिविलेज खातून भी नहीं हूँ कि मुझे वो जो स्पेशल सीट्स होती हैं वो मिल जाएँ, तो क्योंकि मैं किसी का भी अभी तक तो वो भी सीन नहीं है, तो इसलिए मेरी तरफ से तो माफ़ी। और मैंने आम पॉलिटिशियन की बात नहीं की, मैं उन लीडर्स की बात कर रही हूँ। चलें उसको अगर आप तनकीद ले लें तो मैं एक हल ये समझती हूँ कि जो स्टेट है हमारी वो कम अज़ कम अब एक पेज पे आ जाए, और जो उन्होंने डिसीजन लिए हैं जैसे नेशनल एक्शन प्लान है, वो कम अज़ कम एक अपना कम अज़ कम कोई एक क्लियर माइंड बना ले कि गुड तालिबान बैड तालिबान जो उनसे निकल कर अगर वाकई उसको स्टेट लेवल पर आकर उन्होंने उसको टैकल करना है तो वो टैकल करें, क्योंकि जहाँ पर हम हमारी उनके ये लोग दस लोग मारते हैं तो स्टेट के बीस लोग मर रहे होते हैं, तो कम अज़ कम इन्होंने इनको अपनी स्ट्रेटजीज बदलनी पड़ेंगी। हमें पावर कहाँ से मिलेगी जब हमने उन्हीं तालिबान को बचाकर एसेट बना के रखा रखा था, जब अमेरिका उनको ख़त्म करने आया था, तो अब हम मदद भी तो किससे मांगे ना। ये भी तो थोड़ा सा हमारी स्टेट भी इस वक्त जो है वो मुश्किल में, लेकिन उसके बावजूद मेरे ख्याल में क्लियर नैरेटिव रखना चाहिए। दूसरी बात मैं ये ज़रूर कहूँगी कि जो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनको एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जो है वो लाजमी साइन करना चाहिए। अब इमरान खान साहब भी शायद कर लें, क्योंकि कहीं ना कहीं इनको एक पेज पे आ जाना चाहिए। बाकी जो नई बनने वाली जमातें, मैं इनकी बात नहीं कर रही, जो मेन पॉलिटिकल पार्टीज हैं, और नवाज शरीफ के दरमियान हुआ, ये भी एक सोल्यूशन का एक तरफ एक कदम हो सकता है कि कोशिश करें कि कुछ कुछ मिल बैठें और कुछ मसले का हल निकालें।
इमरान खान साहब उसे नहीं मानते चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी।
उसके बाद जो अगर है बाकी चीज़ें, वो बाकी सारी ख्वाब की बातें हैं। और आप अगर मज़हब को बेचना बंद करें, यहाँ पर थोड़ा सा औरत को आज़ाद करें, क्योंकि बावन परसेंट के करीब आपकी ख़वातीन हैं, उनको आप जो आप बिजनेस सेक्टर में लेकर आएँ, अपना सिलेबस बदलें, थोड़ा बहुत एजुकेशनल जो है वो ज़राए बदलें, और आपकी जो इंटरटेनमेंट है, जैसे आपने शुरू में बताया था और मैंने बताया कि मैं बोल न्यूज़ नहीं देखती, इस तरह के जो चैनल्स हैं या जो मेन स्ट्रीम मीडिया से प्रोपेगेंडा जो है वो चले थोड़ा और तरह से करना शुरू कर देना, उसमें आप थोड़ा बहुत ज़्यादा मैं चेंज की उम्मीद नहीं रखती, थोड़ा बहुत ये जो ज़ॉम्बी दिमाग आपने पैदा कर दिए है ना करोड़ों में, उनको थोड़ा बहुत जो है अब नॉर्मलाइज करने की कोशिश करे स्टेट, तो मेरे ख्याल में तो ये छोटे छोटे मसाइल के हल है अगर हो सके तो।
जी बिल्कुल, आप इस बात पर भी तो दाद दें ना कि बोल न्यूज़ जैसे चैनल के ऊपर बैठ के सैयद मुज़म्मिल अपनी बात रखते हैं।
मैं बड़ी हैरान थी कि मुज़म्मिल को उन्होंने ले कैसे लिया
हैं, ये भी तो अप्रिशिएट करें ना कि वो वो चैनल इन्हें भी बर्दाश्त कर रहा है, इनकी तनकीद जो होती है हर रोज़ उसको भी बर्दाश्त कर रहा है।
और Orya Maqbool जान को।
बहरहाल प्रोग्राम का वक़्त ख़त्म हो चला है, लेकिन इससे पहले मैं ये ज़रूर कहूँगा जी कि पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं उन्हें लेके मोहसिन दावड़ साहब ने आज से कुछ हफ्ते पहले एक इंटरव्यू दिया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि जनरल बाजवा को जब मैंने कहा कि जी इसका तो एक ही हल है और वो हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं, जो तो जनरल बाजवा ने जवाब देते हुए ये कहा था कि वो चालीस लाख हैं उस पार जो तालिबान बैठे हैं, तो उन उनका क्या करेंगे।
इसे कहते हैं सर डेमोक्रेसी,
आ, मेरे ख्याल से that sums up Pakistan's helplessness.
tit for tat, Pakistan स्टेट के साथ ये हो रहा है।
पा, जी, पाकिस्तान की जो हेल्पलेसनेस है हुकूमत की या, या फिर एस्टेब्लिशमेंट की, उसकी भी वो एक तरह से निशानदेही करती है ये बात। बहरहाल आज आप लोगों ने वक्त दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे फिर कभी बात होगी। खुदा हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़, thank you.